नमस्कार बच्चों, आज हम लोग NCERT Exemplar Class 12 का मैथ सॉल्व कर रहे हैं और आज हमारा जो चैप्टर है वो है chapter 6 Application of Derivatives. और इसके जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं एग्जाम्पल्स में और एक्सरसाइज में, वो सारे के सारे हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। एग्जाम्पल्स में जो क्वेश्चंस है वो 19 से लेकर 29 तक और एक्सरसाइज में जो है वो 35 से लेकर 64 तक। तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं। तो देखो हमारा जो क्वेश्चन 19 एग्जाम्पल का, the abscissa of the point on the curve, एक कर्व दिया हुआ है अपने पास, three y equals to six x minus five x cube, the normal at which the at which passes through origin. तो कहता है एक कर्व है, उस पर एक नॉर्मल है और वो नॉर्मल ओरिजिन से पास कर रहा है, तो बताओ उस कर्व पर उस आ, उस उस कर्व पर जो वो नॉर्मल पास करेगा उस पॉइंट का एब्सिसा क्या है। अच्छा, अगर उसको बाय डायग्राम समझने का कोशिश करें तो मान लो ये कर्व है, ठीक है, ये मान लो थोड़ा कर्व है, ये तुम्हारा इस कर्व, ये कर्व है three y equals to six x minus five x cube, ये कर्व है तुम्हारा, और ये पॉइंट है, ये पॉइंट है एक्स वन वाई वन, और इस पर मान लो ये टेंजेंट है हमारा, ये टेंजेंट है, ठीक है, और ये पॉइंट है हमारा एक्स वन वाई वन, ये पॉइंट है हमारा एक्स वन वाई वन, ठीक है। अच्छा, अब देखो इस पर ये नॉर्मल, ये नॉर्मल है हमारा, ये नॉर्मल है, इस पर 90 डिग्री का एंगल बनाया, ये नॉर्मल है। बोल रहे कि ये नॉर्मल जो है ना जीरो जीरो से पास कर रहा है, ये नॉर्मल जो है ना ये जीरो जीरो से पास कर रहा है। तो सबसे पहले तो हम लोग क्या करते हैं, ये पॉइंट है, टेंजेंट का स्लोप इस पॉइंट पर निकाल लेते हैं, ठीक है, इस पॉइंट पर टेंजेंट का स्लोप निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले तो अगर ये पॉइंट अगर इस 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 कर्व पर है तो सेटिस्फाई कर जाएगा इसको, तो ये क्या हो जाएगा three y one equals to six x minus five x cube, ये इक्वेशन वन ले लो, इसको सेटिस्फाई कर जाएगा, ठीक है। अब देखो टेंजेंट अगर हमको निकालना है इस कर्व पर, तो टेंजेंट का स्लोप क्या होता है, टेंजेंट का स्लोप क्या होता है d y by d x. तो हमारे पास है three y equals to six x minus five x cube, और इसका d y by d x निकाल रहे हैं तो थ्री वाई का हो गया हमारा d y by d x equals to six x का six minus five x cube का फिफ्टीन एक्स स्क्वायर आ गया ऐसा। तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है तुम्हारा d y by d x जो हमारा है वो है two minus five x square, ये हमारा d y by d x हो गया, मतलब slope of tangent, slope of tangent. अच्छा, स्लोप ऑफ नॉर्मल क्या हो जाएगा, स्लोप ऑफ नॉर्मल, नॉर्मल का स्लोप एट किस पॉइंट पर, एक्स वन वाई वन। अगर एक्स वन वाई वन पर करेंगे तो क्या होता है slope of normal, minus one by d y by d x, और पॉइंट है हमारा एक्स वन वाई वन, ये पॉइंट है। तो ये क्या आ रहा है तुम्हारा minus one by d y by d x, x one y one, देखो क्या आ रहा है तुम्हारा two minus five x one का स्क्वायर, ये स्लोप ऑफ नॉर्मल हो गया। अच्छा, ये स्लोप ऑफ नॉर्मल हो गया। अब देखो अगर यहाँ से स्लोप ऑफ नॉर्मल निकालें तो हमको दो पॉइंट पता है, स्लोप कहाँ से पास हो रहा है, जीरो जीरो से पास हो रहा है नॉर्मल, और एक्स वन वाई वन से पास हो रहा है नॉर्मल। तो अगर यहाँ से अगर नॉर्मल का स्लोप करें बराबर, तो यहाँ से नॉर्मल का स्लोप क्या होगा, y two minus y one, तो वाई वन माइनस जीरो तो ये वाई वन हो गया, और एक्स वन माइनस जीरो तो ये क्या हो गया तुम्हारा एक्स वन हो गया। और यहाँ से देखो क्या आ रहा है तुम्हारा minus one by two minus five y one का स्क्वायर, ऐसा आ रहा है तुम्हारा, ये तुम्हारा नॉर्मल का स्लोप। अब यहाँ से हम लोग ना वाई वन का वैल्यू निकाल लेते हैं। तो देखो ये वाई वन का वैल्यू क्या आ रहा है, यहाँ से वाई वन का वैल्यू आ रहा है minus x one by two minus five, नीचे एक्स वन है ना, ये एक्स वन है, फाइव एक्स वन का स्क्वायर है, फाइव एक्स वन का स्क्वायर ऐसा आ गया। अब देखो इसको इक्वेशन अगर टू ले लो तो from one and two, one में ले जाके जो है वैल्यू पुट कर देना है अपने को, वन में वैल्यू पुट कर देना है किसका, थ्री वाई वन का वैल्यू पुट कर दो वन में, ठीक है। तो देखो यहाँ from one and two, one और टू से, वन एंड टू से क्या है तुम्हारा थ्री और वाई वन, वाई वन की जगह क्या है तुम्हारा minus x one by two minus five x one का स्क्वायर, ऐसा equals to three y one. इधर क्या है तुम्हारा six x one minus five, ये सिक्स एक्स वन है ना, एक्स वन, ये six x one minus five x one का cube, six x one minus five x one का क्यूब, और ये आ रहा है हमारा यहाँ से वाई वन का वैल्यू तो वहाँ डाल दिया हम लोग, इतना आ रहा है थ्री वाई वन। अब ठीक है, तो यहाँ से क्या करो, यहाँ से ले लेते हैं हम लोग माइनस थ्री एक्स वन तो ठीक है अभी तक, और यहाँ से two minus five x one का स्क्वायर है, और यहाँ से एक्स वन निकाल लो कॉमन, तो क्या आ जाएगा तुम्हारा six minus five x one का स्क्वायर। तो यहाँ से एक्स वन एक्स वन क्या हो गया, कैंसिल हो गया हमारा। चलो अब इसको सॉल्व कर देते हैं, एक्स वन का वैल्यू निकल जाएगा, वही हमारा आंसर आ जाएगा। तो माइनस थ्री इक्वल टू क्या आ रहा है तुम्हारा two minus five x one का स्क्वायर, और six minus five एक्स वन का स्क्वायर। तो यहाँ से थोड़ा देर के लिए हम लोग क्या करते हैं, पुट कर लेते हैं कि ये जो फाइव एक्स वन है इसको ना हम लोग अल्फ़ा मान लेते हैं, फाइव एक्स वन का स्क्वायर को अल्फ़ा मान लेते हैं। तो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा minus three equals to two minus alpha और सिक्स माइनस अल्फ़ा, ऐसा हो गया तुम्हारा। अच्छा अब थोड़ा देखो इधर, आ, इसको ठीक कर लेते हैं, टू माइनस अल्फ़ा को लिख लेते हैं alpha minus two into alpha minus six, दोनों का माइनस निकालने तो माइनस माइनस प्लस हो गया और माइनस थ्री तक इधर आके plus three equals to zero हो गया। ये अल्फा स्क्वायर आ गया, minus six alpha minus two alpha minus eight alpha plus twelve plus three equals to zero आ रहा है। तो यहाँ से alpha square minus eight alpha plus fifteen equals to zero आ रहा है। इसको अब फैक्टराइज कर लो तो यहाँ से alpha square minus five alpha minus three alpha plus fifteen equals to कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। यहाँ से देखो अल्फा कॉमन निकाल लो, अल्फा माइनस फाइव चल रहा है और माइनस थ्री कॉमन निकाल लो, अल्फा माइनस फाइव चल रहा है और ये जीरो आ गया। तो देखो यहाँ से क्या आ रहा है हमारा alpha minus five into alpha minus three equals to zero. तो अल्फा का जो वैल्यू चल रहा है हमारा वो हो रहा है थ्री और फाइव, अल्फा का वैल्यू थ्री और फाइव, ठीक है। अल्फा एक्चुअली में क्या था, फाइव एक्स स्क्वायर था हमारा और ये थ्री फाइव आ गया और एक्स वन स्क्वायर था ये। तो x one square equal to कितना आ रहा है तुम्हारा थ्री बाई फाइव और वन। और यहाँ से अगर हम लोग एक्स वन की बात करें तो वो आ रहा है plus minus root three by five और प्लस माइनस वन, ठीक है बच्चों, ऐसा आ रहा है। अच्छा अब थोड़ा देखो एक्स वन की वैल्यू देख लेते हैं, इसमें से क्या है, plus minus root three by five, root three by five तो है नहीं, प्लस माइनस वन है तो माइनस वन नहीं है तो प्लस वन, हमारा ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। ठीक है बच्चों, समझ में आ गई होगी ये क्वेश्चन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कहता है टू कर्व्स, ये कर्व दिया हुआ है, दो कर्व दिया हुआ है, cut each other touch each other, मतलब एंगल के बारे में पूछ रहा है कि इस दोनों कर्व के बीच का एंगल कितना है, इस दोनों कर्व के बीच का एंगल कितना है। तो बहुत सिंपल बात है, पहला कर्व ले लो। तो पहला कर्व है हमारा x cube minus three x square plus two equals to zero. इसका स्लोप निकालते हैं, इस कर्व पर टेंजेंट का स्लोप, इस कर्व पर टेंजेंट का स्लोप तो डिफरेंशिएट कर दो पूरे को, तो ये आ जाएगा तुम्हारा three x square minus three, x को छोड़ो वाई स्क्वायर का टू वाई और d y by d x और प्लस वाई स्क्वायर को छोड़ो, एक्स का वन और टू का जीरो आ रहा है इक्वल टू जीरो ये आ रहा है। तो इससे देखो हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे, थ्री एक्स स्क्वायर, अच्छा थ्री दोनों साइड से लेके यहाँ से थ्री यहाँ से थ्री कॉमन लेके उधर ले जाके डिवाइड कर दो तो ख़त्म हो जाएगा। एक्स स्क्वायर आ गया, माइनस टू एक्स वाई आ गया और d y by d x आ गया और माइनस वाई स्क्वायर आ गया इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ से हम लोग क्या कर लेते हैं, x square minus y square यहीं रख लेते हैं और यहाँ से आ रहा है टू एक्स वाई और ये आ रहा है d y by d x, ठीक है, ये आ रहा है d y by d x. तो d y by d x का जो वैल्यू आया हमारा इसमें पहले वाले कर्व के लिए, तो d y by d x का अगर हम लोग वैल्यू देखते हैं पहले वाले कर्व के लिए तो वो हो रहा है x square minus y square by two x y, two x y ऐसा आ गया, ठीक है। अच्छा आगे देखो, अब आगे देखो दूसरा वाला कर्व लेते हैं, three x square y minus y cube equal to two. तो अब यहाँ से देखो ध्यान से इसको डिफ्रेंशिएट करो तो थ्री एक्स स्क्वायर वाई को क्या हो गया तुम्हारा d y by d x plus y को छोड़ो एक्स स्क्वायर का two x minus three y square और ये हो गया d y by d x equals to zero. अभी यहाँ पर ये पूरा ऐसा चल रहा था, थ्री तो बाहर निकल गया था, इक्वल्स टू ज़ीरो। तो यहाँ से भी थ्री और थ्री क्या हो गया, कैंसिल हो गया, ठीक है। कैंसिल मतलब ये थ्री थ्री नहीं काट रहे हैं, कॉमन लेके जीरो के नीचे लेके जाएंगे तो ये खत्म हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, x square d y by d x plus two x y minus y square d y by d x equals to zero हो रहा है। अब यहाँ से देख लो क्या आ रहा है, x square minus y square और d y by d x, और ये इधर लेके जाओ तो माइनस टू एक्स वाई आ रहा है। तो अब देखो यहाँ से कितना आ गया हमारा, d y by d x equals to minus two x y by x square minus y square. अब देखो हमारा इसका स्लोप को अगर मान लो पहला वाला का स्लोप को अगर एम वन मान लें, दूसरे वाले के स्लोप को अगर एम टू मान लें, दोनों के स्लोप को मल्टीप्लाई करो m one into m two, तो ये आ रहा है x square minus y square by two x y into minus two x y by x square minus y square. तो यहाँ से ये यहाँ से कट गया, ये यहाँ से ये यहाँ से कट गया, तो m one into m two जो है वो माइनस वन हो गया। M one into m two जो है वो क्या हो गया हमारा, माइनस वन हो गया। इसका मतलब दोनों जो है कर्व एक दूसरे को 90 डिग्री पर कट करता है, मतलब राइट एंगल पर कट करता है, ठीक है बच्चों। तो ये जो हमारा है ये राइट एंगल पर cut at right angle, right angle पर कट करता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है इसका। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, Tangent to the curve given by, दिया हुआ है हमारे पास एक कर्व दिया हुआ है, x का जो है e to the power t cos t और y है तुम्हारा e to the power t sin t। तो at t equals to pi by four make with x axis angle. तो कहता है टेंजेंट जो है ना एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है, ठीक है, कब, जब t pi by four होता है। एक्चुअली यहाँ क्या पूछ रहा है, टेंजेंट का स्लोप क्या है। तो देखो पैरामेट्रिक फॉर्म में हमारा कर्व दिया हुआ है, x equals to e to the power t है और क्या है हमारा cos t है। तो चलो इसका ना डिफ्रेंसिएशन करते हैं, तो dx by D T निकाल लेते हैं हम लोग। तो e to the power x t का तो e to the power t हो गया, cos का माइनस साइन t हो गया, ठीक है, और प्लस cos t ले लो और e to the power t का e to the power t हो गया। तो यहाँ से e to the power t आ गया, cos t minus sine t ऐसा हो गया, ठीक है, ये dx by D T हो गया। और अब देखो y क्या है हमारे पास, y क्या है हमारे पास e to the power t sine t, ठीक है। तो ये क्या आ गया तुम्हारा dy by D T, ये ले लो e to the power t, sine का क्या चल रहा हो गया डिफ्रेंसिएशन cos t और प्लस साइन t को छोड़ो e to the power t का e to the power t। तो यहाँ से e to the power t common निकाल लो, तो ये आ गया तुम्हारा cos t और प्लस साइन t, ठीक है। तो अभी अपने को क्या चाहिए, dy by D x चाहिए, तो dy by D x ले लो। तो dy by D x क्या होता है तुम्हारा, dy by d t by d x by d t. तो dy by D T देखो क्या है हमारे पास, e to the power t cos t plus sine t, ठीक है, और d x by d t e to the power t cos t minus sine t ऐसा आ गया। तो e to the power t e to the power t तो कैंसिल हो गया। और अब पूछ कहाँ पे रहा है हमको, t equals to pi by four पर, t equals to pi by four पर पूछ रहा है कि क्या स्लोप होगा। तो इसका मतलब यहाँ पर जो जहाँ जहाँ t है वहाँ वहाँ पाई बाय फोर डाल दो। तो अभी क्या आ जाएगा, sine t cos t plus sine t, तो cos pi by four plus sine pi by four लगा लो, और नीचे भी cos pi by four minus sine pi by four लगा लो। तो यहाँ से cos pi by four one by root two हो गया, plus sine pi by four one by root two हो गया, नीचे cos pi by four one by root two और minus sine pi by four one by root two. देखो नीचे जीरो आ गया, तो नीचे जीरो आने का मतलब क्या हो गया, कुछ भी चीज़ ऊपर जो भी है नीचे जीरो है तो वो तो इन्फिनिटी हो गया। इसका मतलब स्लोप टेन थीटा जो है वो इन्फिनिटी आ रहा है, इसका मतलब थीटा जो है वो पाई बाई टू है, नाइन्टी डिग्री है, मतलब एंगल जो बनेगा वो नाइन्टी डिग्री बनेगा। तो आंसर जो हमारा है वो है ऑप्शन डी सही आंसर है हमारा, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमारा, ट्वेंटी टू है। तो समझो, देखो क्या कह रहा है, equation of normal to the curve y equals to sine x at zero zero, ठीक है। तो कहता है नॉर्मल का इक्वेशन लिखना है जीरो जीरो पर, तो जीरो जीरो पर नॉर्मल का इक्वेशन लिखना है। अब सिंपल बात है, तो नॉर्मल का इक्वेशन क्या होता है, y minus y one slope minus one by d y by d x, कहाँ पर जीरो जीरो पर है तो जीरो जीरो डाल दो, और x माइनस एक्स वन मतलब जीरो आ गया, ऐसा होता है। तो यहाँ से क्या हो रहा है, अच्छा d y by d x अपने को निकालना है, तो y इक्वल टू कितना है तुम्हारा साइन एक्स, तो d y by d x क्या आ जाएगा तुम्हारा कॉस एक्स, और अगर हम लोग यहाँ पर जीरो जीरो लगा लें तो इसका मतलब ये हो जाएगा कॉस जीरो, इसका मतलब हो गया वन। तो यहाँ से y इक्वल टू कितना आ रहा है माइनस वन और नीचे वन एक्स आ रहा है, तो y equal to minus x आ गया, और finally x plus y equal to zero हमारा टेंजेंट का नॉर्मल का इक्वेशन आ गया। तो ऑप्शन सी जो हमारा है वो सही आंसर है ट्वेंटी टू का। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमारा जो है वो है चूज द करेक्ट आंसर। यहाँ पर इसमें क्या कर रहा है कि इस चारों में से करेक्ट आंसर चूज करना है। The point on the curve y square equals to x where the tangent makes angle pi by four with x axis. Tangent कितना एंगल बनाता है पाई बाय फोर, किसके साथ, एक्स एक्सिस के साथ। ठीक है, कहने का मतलब थीटा जो है ना वो दिया हुआ है पाई बाय फोर, इसका मतलब क्या हो गया m, मतलब स्लोप जो है वो टेन थीटा है और टेन पाई बाय फोर ये क्या हो गया वन आ गया। कहने का मतलब स्लोप वन है हमारा। ठीक है, और वो पॉइंट निकालना है हमको, तो वो पॉइंट निकालना है जहां पर स्लोप वन है। तो ठीक है, कोई बात नहीं है, तो पहले टेंजेंट का स्लोप निकाल लेते हैं। तो y square equals to x हमारे पास है, इसको नंबर वन मान लो। तो अगर इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो two y d y by d x हो जाएगा और x का वन हो गया। तो यहाँ से देखो d y by d x कितना आ रहा है तुम्हारा वन बाई टू वाई। अच्छा स्लोप पहले ही स्लोप पता है अपने को वन है, तो d y by d x क्या है तुम्हारा स्लोप है, तो इसकी वैल्यू वन है। ठीक है, तो y को अगर ऊपर लेके जाओ तो y का वैल्यू वन बाई टू आ गया है ना, y का वैल्यू वन बाई टू आ गया। अब y का वैल्यू यहाँ रख लो तो x का वैल्यू क्या आ रहा है वन बाई टू का स्क्वायर तो वन बाई फोर, तो पॉइंट आ रहा है one by four one by two. Option B जो हमारा है one by four one by two, option B हमारा जो है वो सही आंसर है। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा ट्वेंटी थर्ड नंबर क्वेश्चन। चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि value of a, value of a for which this touches the x axis. देखो ये एक, ये एक क्वाड्रेटिक है, क्वाड्रेटिक कहने का मतलब पैराबोला है, ये एक्स एक्सिस को टच कर रहा है। तो मतलब अगर इसका अगर डायग्राम बनाए तो कुछ इस टाइप का डायग्राम होगा।
ये इस तरह से एक्स एक्सिस को टच कर रहा है। तो जैसे ही एक्स एक्सिस को टच करेगा मतलब ये तो टेंजेंट बन गया, ये जो एक्स एक्सिस है ये टेंजेंट बन गया, मतलब इसका स्लोप जो होगा टेंजेंट का, मतलब dy बाई जो dx होगा, स्लोप जो टेंजेंट का होगा वो जीरो हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो अभी देखो यहाँ पर y इक्वल टू हमारे पास क्या है, x square plus x square plus a x plus twenty five. इसका अगर हम लोग dy by D x निकाल लें तो dy by D x निकाल लेंगे तो क्या आ जाएगा, टू एक्स प्लस ए आ जाएगा, और इसकी वैल्यू क्या है, जीरो है, तो zero equal to two x plus a आ गया, और यहाँ से टू एक्स इक्वल टू कितना आ गया तुम्हारा, माइनस ए आ गया, और x की वैल्यू जो क्या है तुम्हारा माइनस ए बाई टू है। ठीक है, तो अब हम इस क्वाड्रेटिक में अगर x की वैल्यू डाल देंगे तो हमारा a का वैल्यू आ जाएगा। तो हमारा क्वाड्रेटिक कैसा है, x square plus a x plus twenty five equals to zero, ये क्वाड्रेटिक है। इसमें डाल दो x के जगह a, तो माइनस ए बाई टू का whole square plus a into minus a by two plus twenty five equals to zero. बस अब इसको सॉल्व करने की ज़रूरत है। ए स्क्वायर बाई फोर आ गया, minus a square by two आ गया और प्लस ट्वेंटी फाइव आ गया। सॉल्व करने के हिसाब से इसको हम लोग क्या करते हैं, ए स्क्वायर बाई फोर लेते हैं और माइनस यहाँ से भी ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो two a square by four हो जाएगा और plus twenty five equals to zero, यहाँ भी इक्वल्स टू जीरो है हमारा। तो यहाँ से क्या आ रहा है, minus a square by four plus twenty five equals to zero, और यहाँ से देखो twenty five equals to a square by four, तो देख लो क्या आ रहा है तुम्हारा यहाँ से a square equals to hundred आ रहा है और ए का जो वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है प्लस माइनस टेन, तो ए का वैल्यू आ रहा है प्लस माइनस टेन, तो यहाँ से हमारा जो ए का वैल्यू आएगा वो आएगा प्लस माइनस टेन। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा ट्वेंटी फोर। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, फिल इन द ब्लैंक्स है ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी नाइन में। क्या बोल रहा है, if f x equals to one by four x square plus two x plus one, ये वाला चीज़ दिया हुआ है। तो बोल रहा है मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा। तो साफ साफ बात है वन बाई कुछ भी है ना, अगर आपको मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है तो इस चीज़ को आपको मिनिमम करनी होगी, इसको मिनिमम कर लो आपका मैक्सिमम वैल्यू निकल जाएगा। इसका मिनिमम वैल्यू पता करो। तो अगर मान लो इसको हम लोग जी एक्स मान लेते हैं थोड़ा देर के लिए, क्या है four x square plus two x plus one, तो परफेक्ट स्क्वायर इसका बनाओ। परफेक्ट स्क्वायर कैसे बनता है, टू एक्स का होल स्क्वायर हो गया, फोर एक्स स्क्वायर को लिखें टू, ए के जगह टू एक्स है, अब बी के जगह ऐसा रखो कि ऊपर का टू एक्स आ जाए, तो टू एक्स्ट्रा था यहाँ से वन बाई टू कर दे तो टू टू कैंसिल होकर टू एक्स आ जाएगा। तो बी के जगह वन बाई टू आया तो वन बाई टू का स्क्वायर है ना, और प्लस वन और वन बाई टू का स्क्वायर अपने मन से ऐड किए थे तो माइनस कर लेते हैं वन बाई टू का स्क्वायर। तो अभी क्या आ रहा है तुम्हारा यहाँ से देखो two x plus one by two का होल स्क्वायर हो गया प्लस वन और माइनस वन बाई फोर, तो कितना आ रहा है तुम्हारा two x plus one by two का whole square plus three by four, ऐसा आ रहा है। तो ये वाली चीज़ तो हमेशा जीरो से बड़ी या बराबर होती है, greater than equal to zero और प्लस थ्री बाई फोर, तो finally greater than equal to क्या आ गया थ्री बाई फोर। तो ये जो जी एक्स हमारा है वो कहाँ से थ्री बाई फोर से लेके इन्फिनिटी तक है। तो इसका जो मिनिमम वैल्यू आया, एफ एक्स का जो मिनिमम वैल्यू आया वो थ्री बाई फोर आया। तो अगर ये जी एक्स का जो मिनिमम वैल्यू आया वो थ्री बाई फोर आया, तो अगर हम लोग एफ एक्स बराबर वन बाई और इसका मिनिमम वैल्यू यहाँ डाल रहे हैं, है ना, तो ये मैक्सिमम, अगर मैक्सिमम एफ एक्स चाहिए तो f x equal to one by minimum value three by four डाल दो, तो ये ऊपर पलट के क्या आ जाएगा फोर बाई थ्री। इसका जो मैक्सिमम वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है फोर बाई थ्री, ठीक है। तो इस इक्वेशन का जो मैक्सिमम वैल्यू आएगा वो कितना आ जाएगा फोर बाई थ्री, ठीक है बच्चों, आ गया समझ में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो ट्वेंटी सिक्स कहता है f have second derivative at f f second derivative at c। कहता है एफ जो है एफ का सेकेंड डेरिवेटिव सी पर है और ऐसा है कि f dash c equal to zero है। देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है कि एफ डैश सी जो है ना जीरो है और f double dash c, c पर एफ डबल डैश जो है ना जीरो से बड़ा है। तो सिंपल बात है, ये हम लोग सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट में है कि अगर f double dash c c पर जीरो है और f double dash c zero से बड़ा है तो इसका मतलब क्या हो गया कि x इक्वल टू सी जो है, जो सी जो है is the point of local minima होता है, इज द पॉइंट ऑफ, अगर ये ग्रेटर देन जीरो है तो पॉइंट ऑफ लोकल मिनिमा, और अगर ये लेस देन जीरो होता तो पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमा होता। तो पॉइंट ऑफ लोकल ये मिनिमा है, या ठीक है, या फिर पॉइंट ऑफ मिनिमा भी बोल सकते हैं। तो ये पॉइंट ऑफ लोकल मिनिमा या सिर्फ मिनिमा आप बोल दो, दोनों चलेगा, ठीक है बच्चों। तो ये था ट्वेंटी सिक्स। चलो आगे बढ़ते हैं। ट्वेंटी सेवन कह रहा है minimum value of f x equal to sine x. Sine x का मिनिमम वैल्यू क्या होगा, माइनस पाई बाई फोर से pi by minus pi by two से पाई बाई टू में। तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आप ये देख लो कि माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में ये रहा वन, ये रहा माइनस वन, ये रहा माइनस पाई बाई टू और ये रहा पाई बाई टू, ठीक है, ये रहा पाई बाई टू। अब इसका ग्राफ बनाओ तो यहाँ से यहाँ आता है और यहाँ से यहाँ आता है, ये माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच का। तो देखो मिनिमम वैल्यू कहाँ आ रहा है, माइनस वन पर। इसका मिनिमम वैल्यू कितना आ जाएगा, माइनस वन, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है हमारा, the maximum value of sine x plus cos x. अच्छा अपने को पता है a cos theta plus b sine theta, इसका जो रेंज होता है मिनिमम वैल्यू, ये minus root under a square plus b square से लेके root under a square plus b square होता है, ठीक है। ये रेंज होता है minus a square plus b square से a square plus b square. तो अगर यहाँ ए की बात कर लें तो ए की बात भी वन है और बी की बात भी वन है, तो root under a square plus b square क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, ये रूट टू आ गया। इसका जो मिनिमम वैल्यू आएगा वो माइनस रूट टू आएगा और मैक्सिमम रूट टू आएगा। बट यहाँ मैक्सिमम पूछा है तो हम लोग को मैक्सिमम वैल्यू डाल देना है, तो मैक्सिमम वैल्यू रूट टू आने वाला है, ठीक है। मिनिमम पूछता तो माइनस रूट टू आता। आगे बढ़ते हैं, देखो ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन क्या है हमारा, कहता है rate change of volume of a sphere with respect to its surface area. मान लो स्फेयर है, स्फेयर है, इसका वॉल्यूम को भी से डिनोट कर लेते हैं, इसके सरफेस एरिया को एस से डिनोट कर लेते हैं और इसका रेडियस को आर से डिनोट कर लेते हैं। ये हमने डिनोट कर लिए, ठीक है। तो अपने को पूछ क्या रहा है कि रेट चेंज ऑफ वॉल्यूम मतलब डीवी किसके रिस्पेक्ट में, सरफेस एरिया डीएस, कब, जब आर बराबर दो हो, तो ये वैल्यू निकालनी है अपने को। तो चलो वॉल्यूम अब क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होता है, four by three pi r cube, ये वॉल्यूम हो गया। और अगर हम लोग सरफेस एरिया का बात करें तो क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, ये सरफेस एरिया होता है, ठीक है बच्चों। तो ये वॉल्यूम और सरफेस एरिया। अच्छा अब देखो हमको क्या चाहिए, D V by D S चाहिए, तो ये भी भी देखो आर का फंक्शन है, एस भी आर का फंक्शन है, तो पैरामेट्रिक फंक्शन के तरह है, तो D V by D R निकाल लो आप, तो ये आ जाएगा four by three pi r cube क्या हो गया, थ्री आर स्क्वायर, तो यहाँ से थ्री और थ्री कैंसिल हो गया और क्या बना ये फोर पाई आर स्क्वायर बना, ठीक है। और यहाँ से D S by D R देखो क्या है तुम्हारा, फोर पाई आर स्क्वायर क्या आ रहा है, टू आर, तो कितना आ रहा है, एट पाई आर आ रहा है, ठीक है। यहाँ से अगर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से देखो थोड़ा ध्यान से, हम D V by D S निकालते हैं, तो D V by D S क्या हो जाएगा, D V by D R by D S by D R. तो D V by D R क्या हो रहा है, फोर पाई आर स्क्वायर, और D S by D R क्या हो रहा है, एट पाई आर. तो यहाँ से pi pi cancel, four two जा एट और एक आर, और यहाँ से आर ख़त्म, तो क्या बचा वन बाई टू आर। अच्छा अगर हम लोग यहाँ पर आर का वैल्यू टू डाल दें, बोल रहा है आर का वैल्यू टू, तो यहाँ पर one by two into two आ गया, तो कट के कितना बचा वन। अब देखो वॉल्यूम जब भी चेंज होगा वो होगा सेंटीमीटर क्यूब में, ये इसका ना यूनिट लगाने सीख लो और सरफेस एरिया जब भी चेंज होगा वो सेंटीमीटर स्क्वायर। बलता यहाँ पे बोल रहा है कि जब एक centimetre square surface area change होगा तो एक सेंटीमीटर क्यूब उसका वॉल्यूम चेंज हो जाएगा। तो हमारा जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है one centimetre cube per centimetre square. तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव एक्सरसाइज में आ गए हम लोग। बोल रहे हैं कि side of an equilateral triangle increasing at a rate of two centimetre per second. ठीक है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल का साइड जो है वो टू सेंटीमीटर पर सेकेंड के रेट से क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। अच्छा इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो चलो इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया को ए मान लेते हैं। ठीक है, एरिया ए है तो एरिया इक्वल टू क्या हो रहा है, एरिया मान लेते हैं पहले एरिया जो है ना वो ए है, कैपिटल ए, और साइड जो है ना वो मान लेते हैं स्मॉल ए। ठीक है, ये तो अब अपने को क्या चाहिए, आ, दिया हुआ है rate of increasing at a rate of side, side जो हो रहा है ना बढ़ रहा है, हमारे पास जो गिवन है वो D A by D T दिया हुआ है, D A by D T दिया हुआ है टू सेंटीमीटर पर सेकेंड, और अपने को निकालना क्या है, एरिया इंक्रीज कर रहा है कितना, तो D A by D T निकालना है, है ना, the rate of which rate at which the area increase, और कब, जब यहाँ पर ए इक्वल टू कितना हो जाए, टेन सेंटीमीटर हो जाए, तो अपने को निकालना है। ठीक है बच्चों, तो अब थोड़ा देखो ध्यान से, हम लोगों को पता है पहले से कि area of area of equilateral triangle क्या होता है, root three by four side square A square. अब इसको डिफ्रेंशिएट कर दो टी के रिस्पेक्ट में, तो D A by D T कितना आ जाएगा तुम्हारा, रूट थ्री बाई फोर तो कांस्टेंट है, two A D A by D T. ठीक है, तो यहाँ से देख लो two A D A by D T, तो यहाँ से आ गया तुम्हारा रूट थ्री बाई फोर और ए और D A by D T कितना है हमारे पास टू, और अगर हम लोग D A by D T में ए का वैल्यू टेन ले लें, ए का वैल्यू क्या करें टेन ले लें, तो देखो क्या आ जाएगा हमारा, ए का वैल्यू टेन ले लेते हैं यहाँ से टू ए, अच्छा यहाँ से टू ए तो हमारे पास टू ए भी तो है यहाँ पर, टू ए और ये टू आ गया तुम्हारा D A by D T. अब ए का वैल्यू यहाँ से, तो देखो ये दोनों तो यहीं से कट गया, टू टू जब फोर खत्म। अब यहाँ से रूट रूट थ्री हो गया और ए की वैल्यू जो है ना क्या करो टेन डाल दो, तो ये टेन आ गया, तो फाइनली आया टेन रूट थ्री। और एरिया जब भी बढ़ेगा सेंटीमीटर स्क्वायर में बढ़ेगा और टाइम बढ़ेगा सेकेंड में, तो ten root three centimetre square per second. Option C जो हमारा है वो सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
देखो देखो थर्टी सिक्स नंबर जो क्वेश्चन है, a ladder five metre a long standing on a horizontal floor leans against a vertical wall. क्या कह रहा है कि एक लेडर है हमारे पास, है ना, और मान लो ये दीवार है, ठीक है, ये इसका फ्लोर है, इस पर एक लेडर है, ये लेडर है, और ये जो है लेडर है, और वो बोल रहा है कि फाइव मीटर का है, फाइव मीटर का लेडर है, ठीक है। क्योंकि हमारा यहाँ देखो जो रेट चेंज हो रहा है डाउनवर्ड्स, ये जो है ना, मान लो ये ये वाला चीज़ एक्स है, ये वाला चीज़ वाई है, है ना, जो दीवार की जो ऊंचाई है वो वाई है, और जो फ्लोर की जो यहाँ पर दूरी है वो एक्स है, डिस्टेंस जो एक्स है। तो यहाँ पहले बोल रहा है कि d y by d t जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है माइनस टेन, ये माइनस टेन है, minus ten centimetre per second, centimetre per second दिया हुआ है ये, ठीक है। तो ये minus ten centimetre per second दिया हुआ है, तो minus ten centimetre per second दिया हुआ है। अच्छा, तो अपने को क्या करना है, ये जो थीटा बोल रहा है ना, ये थीटा ये जो है ना किस रेट से बोल रहा है कि then rate rate at which the angle between floor and ladder decreasing, किस रेट से घट रहा है जब लेडर दो मीटर दूर हो, दो मीटर दूर हो मतलब एक्स दो मीटर दूर हो, तो यहाँ से एक्स जब दो मीटर दूर हो तो दो मीटर कहने का मतलब हो गया दो सौ सेंटीमीटर, क्योंकि सब सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर ये पाँच मीटर है, तो पाँच मीटर को हम लोग क्या कर सकते हैं, दो मीटर है आ, तो ये ये हो गया पाँच सौ मीटर सेंटीमीटर, है ना, एक मीटर का सौ सेंटीमीटर होता है तो पाँच मीटर का पाँच सौ सेंटीमीटर हो गया। अच्छा, अब रिलेशन देख लो क्या हो रहा है तुम्हारा, अपने को क्या चाहिए, वाई और आ, वाई और जो है क्या कहते हैं थीटा में रिलेशन चाहिए, वाई और थीटा में रिलेशन चाहिए। तो अब एक बात देख लो यहाँ से, अगर हम लोग साइन थीटा की बात करें, अगर हम लोग साइन थीटा की बात करें तो साइन थीटा इक्वल टू क्या होता है, पी बाई एच, तो वाई बाई पाँच सौ, है ना। तो यहाँ से क्या आ गया, वाई इक्वल टू पाँच सौ साइन थीटा, ठीक है। और अगर कॉस थीटा की बात करें तो कॉस थीटा इक्वल टू होता है एक्स बाई पाँच सौ, तो क्या आ जाएगा हमारा एक्स इक्वल टू पाँच सौ कॉस थीटा, ठीक है। अच्छा, तो अपने कुछ क्या चाहिए, क्या अपने को चाहिए ये d x by d t, sorry d theta by d t चाहिए, d theta by d t चाहिए। कब, जब x equal to two metre हो जाए या 200 सेंटीमीटर हो जाए, ऐसा। तो और अपने पास गिवन क्या है, d y by d t दिया हुआ है। तो हम लोग क्या करते हैं, हमारे पास जो पहला एक रिलेशन आया y equal to five hundred sine theta, इसका ना डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, तो d y by d t equal to five hundred और साइन थीटा का क्या हो गया कॉस थीटा, और थीटा का हो गया d theta by d t, ठीक है। तो d y by d t तो पहले से हमको दिया हुआ है माइनस टेन, क्या दिया हुआ है हमारा माइनस टेन, ठीक है। और अब क्या बोल रहा है कि ये 500 कॉस थीटा है ना, 500 कॉस थीटा, तो 500 कॉस थीटा को तो हम लोग x लिख सकते हैं, 500 कॉस थीटा को x लिख सकते हैं। ये हो गया x d theta by d t, क्योंकि अपने पास x की वैल्यू दी हुई है, तो d theta by d t क्या आ गया हमारा माइनस टेन बाई एक्स, तो माइनस टेन और x की वैल्यू देखो क्या है हमारी 200, ये 200 है, ठीक है। तो और ये हमारा कट के क्या हो गया माइनस वन बाई ट्वेंटी, और ये आ जाएगा सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो माइनस कहने का मतलब डिक्रीज, और बोल भी रहा है कि डिक्रीज किस रेट से कर रहा है, तो वन, अच्छा ये सेंटीमीटर नहीं हो जाएगा क्योंकि theta theta degree theta angle है ना, एंगल हो जाएगा रेडियन, रेडियन पर सेकेंड। तो minus one by twenty radian per second मतलब डिक्रीज कर रहा है, तो डिक्रीजिंग तो पहले ही से बोल दिया है, तो बस one by twenty radian per second, option B जो हमारा है वो सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो थर्टी सेवन देखो क्या है हमारा, the curve y equals to x to the power five has at zero zero. क्या बोल रहे हैं कि वर्टिकल टेंजेंट मतलब पैरेलल टू एक्स एक्सिस है, हॉरिजॉन्टल टेंजेंट बोल रहा है parallel to y, vertical tangent parallel to y axis है, horizontal tangent parallel to x axis है, ऑब्लिक टेंजेंट नो टेंजेंट। इसमें से कौन सा आंसर होगा ये अपने को बताना है। ठीक है, तो साफ साफ पता चल रहा है, देखो यहाँ पे y दिया हुआ है x to the power one by five, अगर हम लोग यहाँ से dy by D x निकाल लेते हैं तो dy by D x क्या आ गया वन बाई फाइव एक्स का power one by five minus one, तो क्या आ रहा है तुम्हारा वन बाई फाइव एक्स का power minus four by five. तो इसको हम लोग क्या कर लेते हैं, तो वन बाई फाइव और वन बाई एक्स का पावर फोर बाई फाइव लगा देना। डायरेक्ट यहाँ जीरो मत लगा लेना, यहाँ जीरो लगा लोगे तो बोलोगे जीरो हो जाएगा तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस हो जाएगा, हमेशा माइनस है तो पहले एस। अब जीरो लगाएंगे हम लोग, d y by d x अब जीरो लगा देंगे यहाँ पर, एक्स का वैल्यू एक्स का वहाँ पे एक्स वाई जीरो जीरो है ना, तो जीरो जीरो लगा दो भी यहाँ पर। तो जैसे ही यहाँ पर अब जीरो जीरो लगाओगे तो वह जाएगा one by five into one by zero, तो इन्फिनिटी आ रहा है। इन्फिनिटी कहने का मतलब टेंजेंट जो है वो पैरेलल टू वाई एक्सिस है ना, मतलब थीटा जो है तुम्हारा एम जो स्लोप है वो थीटा जो है वो स्लोप इन्फिनिटी आ गया, तो टेन थीटा इक्वल्स टू क्या हो गया टेन पाई बाई टू और theta equals to pi by two, तो थीटा पाई बाई टू हो गया, मतलब स्लोप पैरेलल वर्टिकल टेंजेंट हो जाएगा पैरेलल टू वाई एक्सिस। ठीक है, तो थर्टी सेवन का ऑप्शन जो हमारा ए है वो सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो थर्टी एट नंबर जो क्वेश्चन है, the equation of normal to the curve, इस कर्व पर अपने को क्या करना है, नॉर्मल का इक्वेशन लिखना है जो पैरेलल टू द लाइन, जो इस लाइन के पैरेलल हो। तो सबसे पहले नॉर्मल का इक्वेशन लिख देते हैं। अगर इस लाइन के पैरेलल इक्वेशन लिखना है तो याद है हम लोग पढ़े हैं हम लोग स्ट्रेट लाइन में कि इसके पैरेलल का इक्वेशन लिखना है तो एक्स और वाई का कोएफिशिएंट तो सेम ही हो जाएगा। तुम्हारा जो लाइन है वो x plus three y equals to c ले लो, ये हमारा इक्वेशन आ गया। या फिर प्लस सी ले लो, यहीं पर ले लो, प्लस सी ले लो, ये हमारा इक्वेशन आ गया। ठीक है बच्चों, ये हमारा इक्वेशन आ गया। ठीक है, बस अपने को सी का वैल्यू निकालना है, यहाँ पुट करना है, अपना आप इक्वेशन आ जाएगा। ठीक है, तो यहीं से साफ पता चल रहा है कि भाई ये तो आंसर होगा नहीं मेरा, क्यों? क्योंकि ये थ्री एक्स प्लस वाई है, ये भी मेरा आंसर नहीं होगा। अब बच गया इस दोनों में से x plus three y, x plus three y, C और डी में से कोई आंसर हो सकता है। अगर बाय चांस सी और डी में भी कुछ नहीं दिया रहता, कुछ अलग दिया रहता, तो हम लोग यहाँ से डायरेक्ट आंसर मार सकते थे। तो चलो ठीक है, अभी नहीं मार सकते हैं, डायरेक्ट सॉल्व करते हैं अब। तो चलो इसका स्लोप निकाल लेते हैं कि इसका स्लोप कितना होता है। इसका स्लोप निकाल लेते हैं, नॉर्मल का स्लोप इससे और नॉर्मल का स्लोप इससे। तो यहाँ से नॉर्मल का स्लोप क्या हो जाएगा, सिक्स एक्स, इसको डिफ्रेंशिएट करो, six x minus two y d y by d x equals to zero. तो क्या आ गया तुम्हारा, two y d y by d x equals to कितना आ रहा है तुम्हारा, नॉर्मल का इक्वल्स टू सिक्स एक्स आ रहा है। तो d y by d x जो है हमारा वो कितना आ गया, six x by two y. तो यहाँ से ये कट गया, तो कितना आ रहा है तुम्हारा, थ्री एक्स बाई वाई, ये आ रहा है तुम्हारा नॉर्मल का स्लोप। अच्छा अब तो देखो यहाँ से ये तो ये तो स्लोप आ गया किसका, टेंजेंट का। इससे d y by d x से हम लोगों ने टेंजेंट का स्लोप आया। नॉर्मल का स्लोप क्या हो जाएगा, स्लोप ऑफ नॉर्मल। अच्छा नॉर्मल का स्लोप क्या होता है, minus negative reciprocal of tangent का स्लोप, तो minus y by three x, ये हो गया तुम्हारा नॉर्मल का स्लोप। और नॉर्मल का स्लोप यहाँ से क्या होता है, minus a by b, a के जगह वन है और बी के जगह क्या है, थ्री है, तो माइनस वन बाई थ्री हो जाएगा यहाँ से, तो माइनस वन बाई थ्री, तो यहाँ से थ्री थ्री कैंसिल हो गया और finally y equals to x आ गया। ये जीरो, ये माइनस माइनस भी कट गया, y इक्वल्स टू एक्स आ गया। बस y इक्वल्स टू एक्स यहाँ रख लो, यहाँ से c का वैल्यू आ जाएगा। तो y इक्वल्स टू एक्स अगर यहाँ से रखते हैं हम लोग, y और x दोनों बराबर है, y और x क्या है, दोनों बराबर है, तो y और x दोनों बराबर है, तो हम लोग रख लेते हैं इस पॉइंट में, यहाँ से काम बन जाएगा हमारा, y x दोनों बराबर है, तो फिर वहाँ से y x बराबर है तो उससे निकल जाएगा हमारा c का वैल्यू, क्योंकि y और x बराबर है। तो यहाँ से अब इसमें रख रहे हैं y और x की वैल्यू, तो थ्री एक्स स्क्वायर और माइनस बराबर है, तो ये भी क्या हो जाएगा, x square equal to eight आ गया, two x square equal to कितना आ गया, फोर एट आ गया, एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना आ गया, फोर आ गया। तो x का वैल्यू क्या आ रहा है, प्लस माइनस टू, और x और y बराबर है दोनों, तो हमारा x y का वैल्यू एक तो आ रहा है टू टू और एक आ रहा है माइनस टू माइनस टू। अब रख के देख लो कौन सेटिस्फाई कर रहा है इस दोनों में से। तो x का वैल्यू अगर हम लोग यहाँ पर टू रख रहे हैं तो टू, तो यहाँ पर भी टू, तो थ्री टू या सिक्स टू एट, तो c का वैल्यू माइनस एट आ रहा है, तो c का वैल्यू माइनस एट हो रहा है, ये c माइनस एट। अगर x का वैल्यू माइनस टू रख रहे हैं तो minus two minus six minus eight, तो उधर जाके c का वैल्यू प्लस एट आ रहा है। तो एक बार c का वैल्यू तो एट ले लेंगे, एक बार माइनस एट ले लेंगे, तो हमारा आ जाएगा x plus three y plus minus eight. तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
थर्टी नाइन। अब देखो क्या बोल रहा है, if the curve a y plus x square equal to seven और दिस इतना cut orthogonally at one one. Orthogonally कहने का मतलब क्या होता है, दोनों 90 डिग्री पर कट करता है, ठीक है, दोनों क्या करता है 90 डिग्री पर कट करता है, मतलब इसका स्लोप, इसका स्लोप जो है वन वन पर प्रोडक्ट जो होगा वो माइनस वन हो जाएगा। तो ए का वैल्यू निकालो, तो चलो स्लोप निकाल लेते हैं दोनों का। इसका स्लोप निकालने का, का मतलब क्या हो रहा है, यहाँ से d y by d x, तो a d y by d x, ठीक है, a d y by d x अब plus two x equals to zero. तो यहाँ से क्या आ रहा है, d y by d x equals to minus two x by a, और कहाँ पर बोला, बोला हमारा वन वन पर, वन वन पर बोल रहा है, तो यहाँ से क्या हो रहा है माइनस टू बाई ए, इसको मान लेते हैं एम वन, ठीक है। और चलो दूसरा क्या है तुम्हारा, x cube equals to y है, तो यहाँ से three x square equals to क्या हुआ d y by d x, और अगर यहाँ भी वन वन लगा दें तो d y by d x कितना आ रहा है हमारा, d y by d x one one पर, ये वन वन पर लगा दें तो ये आ रहा है थ्री इंटू वन का स्क्वायर थ्री आ गया, और ये क्या आ गया हमारा एम टू आ गया। अब दोनों ऑर्थोगोनल है तो m one into m two equals to minus one होने वाला है, तो एम वन क्या है तुम्हारा माइनस टू बाई थ्री और एम टू क्या है तुम्हारा माइनस टू बाई ए, और एम टू क्या है तुम्हारा three equals to minus one, तो minus six equals to minus a, तो ए का वैल्यू सिक्स आ गया हमारा, ए का वैल्यू सिक्स आ गया। तो यहाँ पर कुछ पॉइंट सिक्स दिया हुआ है, गलत है, सिक्स होगा, ये आंसर है हमारा, ये सिक्स है, पॉइंट सिक्स नहीं है, ये सिक्स है, ठीक है बच्चों। तो ये था हमारा question number thirty nine, D option है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, फोर्टी। क्या बोल रहे हैं कि y equals to this, if x changes from two to one point nine, what is change in changes in y, तो y में क्या चेंज होगा हमारा, x में जो चेंज हुआ इतना। तो अच्छा अपने को पता है changes in y, changes in y को बोलते हैं डेल्टा y, और ये क्या होता है dy by D x, और ये होता है डेल्टा x। तो चेंजेस जो हुआ है two minus one point nine nine, तो जीरो पॉइंट जीरो वन चेंजेस हुआ है ना, ये डेल्टा एक्स इतना दिया हुआ है हमारा, चेंजेस ऐसा हुआ है। D y by d x निकाल लो, तो d y by d x यहाँ से क्या आ जाएगा, d y by d x अगर कर लो तो फोर एक्स क्यूब आ रहा है, फोर एक्स क्यूब आ रहा है, ठीक है। तो समझो, तो d y by d x four x cube आ गया, तो ये है तुम्हारा फोर एक्स क्यूब, और डेल्टा एक्स क्या है तुम्हारा, डेल्टा एक्स है हमारे पास zero point zero one, zero one, ठीक है। इफ एक्स चेंजेस इतना, तो एक्स तो तुम्हारा एक्स क्या हमारा टू है, तो यहाँ से टू डाल दो, तो फोर इंटू टू का cube into zero point zero one, तो एट थ्री जा थर्टी या एट फोर जा thirty two into zero point zero one, तो दो डिजिट ले लो तो जीरो पॉइंट थ्री टू, यहाँ पर जीरो पॉइंट जीरो वन आ रहा है, तो ले लेते हैं हम लोग यहाँ से 0.32। तो आंसर जो हमारा है ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है। ठीक है बच्चों, 40 का ऑप्शन ए सही आंसर है। चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। देखो 41 जो क्वेश्चन है, the equation of tangent to the curve, ये कर्व है, इस कर्व पर टेंजेंट निकालना है अपने को, वेयर इट क्रॉस, मतलब कर्व क्रॉस कर रहा है एक्स एक्सिस इज, अच्छा एक्स एक्सिस को क्रॉस करेगा। अगर मान लो कर्व एक्स एक्सिस को, जैसे कि मान लो ये कर्व है, ये कर्व एक्स एक्सिस को क्रॉस करेगा, तो एक्स एक्सिस को क्रॉस करेगा तो यहाँ का जो पॉइंट होगा कुछ अल्फा जीरो की तरह, मतलब वाई कोऑर्डिनेट जीरो हो जाएगा। तो इसमें वाई जीरो कर दो तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा। तो जैसे ही वाई जीरो करेंगे तो ये जीरो होगा, तो ये पूरी की पूरी कहानी जीरो, तो two minus x equal to zero, तो एक्स की वैल्यू टू आ गई। अच्छा जब एक्स की वैल्यू टू आ गई तो वाई की वैल्यू निकाल लो, है ना। तो जब x की वैल्यू टू आ गई तो ऑटोमेटिक y की वैल्यू जीरो है, तो वो जो पॉइंट पार हो रहा है वो टू जीरो से पार हो रहा है। तो देखो चलो पॉइंट पता हो गया हमको। अब बोल रहा है इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, टेंजेंट का इक्वेशन, तो टेंजेंट का इक्वेशन अगर इस पॉइंट से पास हो रहा है तो y minus y one zero, slope जो भी होगा m और x minus x one two, तो y इक्वल टू क्या हो रहा है m x माइनस टू के तरह होगा। ठीक है, अब चलो m का वैल्यू निकाल लेंगे तो अपना काम बन जाएगा। ठीक है, m का वैल्यू निकाल लेंगे तो अपना काम बन जाएगा। तो m कहने का मतलब स्लोप, स्लोप ऑफ टेंजेंट किस पॉइंट पर निकालना है, टू जीरो पर। तो चलो इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। हमारे पास क्या है, y one plus x square है equal to two minus x, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो y यहीं रहने देते हैं और टू माइनस एक्स बाई क्या आ गया तुम्हारा वन प्लस एक्स का whole square, u by v में डिफ्रेंशिएट कर लो तो d y by d x यही स्लोप आ जाएगा। लास्ट में इस पर पॉइंट लगा देंगे, नीचे का तो स्क्वायर आ गया तो वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर और वन प्लस एक्स स्क्वायर को छोड़ो, टू माइनस एक्स का डिफ्रेंसिएशन कितना हो रहा है माइनस वन और माइनस, और टू माइनस एक्स को छोड़ो, वन प्लस एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन हो रहा है टू एक्स। अब हम लोग को क्या करना चाहिए, यहाँ पर देख लो one minus one minus x square और यहाँ से minus minus two x minus two two जा फोर एक्स हो जाएगा ना, माइनस टू टू जा four x minus minus plus two x square ऐसा आ रहा है, और नीचे क्या आ रहा है हमारा वन प्लस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर। ठीक है, तो अभी देख लो यहाँ से क्या आ रहा है two x square minus x square, तो एक्स स्क्वायर आ गया, माइनस फोर एक्स आ गया, माइनस वन आ गया और by one plus x square का होल स्क्वायर आ गया। अब एक्स की वैल्यू क्या रखनी है हमको, टू और वाई की जीरो, तो एक्स की वैल्यू अगर टू रखेंगे हम लोग तो देखो स्लोप क्या आ रही है, एक्स की वैल्यू टू रखना है और वाई की वैल्यू जीरो, तो एक्स की वैल्यू टू रखना है तो टू टू जा फोर माइनस फोर टू जा एट माइनस वन बाई टू का स्क्वायर टू टू जा फोर वन फाइव, नीचे ट्वेंटी फाइव है, तो ऊपर में माइनस फाइव हुआ, अब बाई ट्वेंटी फाइव आया तो कट के one by five minus one by five आ रहा है, तो slope minus one by five आ गया है ना, ऐसा आ रहा है। तो स्लोप माइनस, तो y इक्वल टू एम क्या है माइनस वन बाई फाइव और ये क्या है हमारा x माइनस टू है, तो यहाँ से five y equal to minus x और प्लस टू, तो फाइनली क्या हो गया x plus five y इक्वल टू टू बोल दो या minus two equal to zero बोल दो, x plus five equal to two. तो ऑप्शन ए जो हमारा है वो सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो 42 देखो क्या है हमारा, the point at which the tangent to the curve this is parallel to x axis. बोलता है कि point at which the tangent to the curve, अच्छा टेंजेंट वो पॉइंट बताना है जहां पर टेंजेंट जो है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल है, मतलब टेंजेंट मतलब स्लोप जो होगा वो जो है एक्स एक्सिस के पैरेलल है। तो ठीक है, स्लोप जो है जीरो हो जाएगा जब एक्स एक्सिस के पैरेलल का मतलब स्लोप जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से d y by d x ले लो, तो इससे क्या हो गया, टेंजेंट ऑफ स्लोप आ गया हमारा three x square minus twelve ऐसा। और बोल रहा है ये एक्स एक्सिस के पैरेलल है तो इसका मतलब ये जीरो है, तो जीरो है तो यहाँ से three x square equal to twelve हो गया, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना आ गया, फोर आ गया, तो एक्स का वैल्यू टू और माइनस टू आ गया। अच्छा एक्स का वैल्यू अगर टू ले लो, टू और माइनस टू, तो टू और माइनस टू, टू और माइनस टू, अच्छा चलो सी तो ऐसे ही दिख रहा है, सी आंसर नहीं होने वाला है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एक्स का वैल्यू एक जीरो आ गया, बट बाकी तीनों हो सकता है। तो चलो चेक कर लेते हैं। एक्स का वैल्यू जब टू ले लो, एक्स का वैल्यू जब टू लेंगे तो वाई का वैल्यू देखो क्या आएगा, तो वाई का वैल्यू यहाँ से टू का क्यूब एट आ गया, माइनस ट्वेल्व का ट्वेल्व इंटू टू ट्वेंटी फोर आ जाएगा, अब प्लस एटीन आ जाएगा, तो एटीन और एट ट्वेंटी सिक्स आ गया, ट्वेंटी सिक्स माइनस ट्वेंटी फोर, तो ये ट्वेंटी सिक्स माइनस ट्वेंटी फोर कितना आ रहा है, टू आ रहा है हमारा। तो इसका मतलब एक एक्स का वैल्यू टू, तो टू टू आंसर तो आ गया एक, तो बस यही ऑप्शन डी लग रहा है, एक ही इसी में टू टू और किसी में टू टू नहीं है, तो ज़्यादा टाइम नहीं बर्बाद करना चाहिए। ऑप्शन डी जो हमारा है फोर्टी टू का वो सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्योंकि एक टू टू आए तो दूसरा अपने आप यही आएगा, क्योंकि और किसी में तो टू टू है ही नहीं मेरा, तो यही सही आंसर है। तो रिजेक्ट करने भी सीखना चाहिए कि ये रिजेक्ट हो गया, तब इससे क्या होता है ना, ऑब्जेक्टिव थोड़ा जल्दी बनता है, नहीं तो सब चेक करेंगे तो हमको बहुत टाइम लग जाएगा, क्योंकि टू टू इसी में खाली और किसी में नहीं है, और किसी में रहता तो फिर हम दोबारा और चेक करते, बट यहाँ जरूरत नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे ट्वेंटी फोर्टी थ्री देखो हमारा, tangent to the curve y equal to क्या है तुम्हारा e to the power x at इतना मीट एक्स एक्सिस, कहता है the tangent to the curve इतना मीट एक्स एक्सिस एट, मतलब पॉइंट निकालना, ये भी एक्स एक्सिस पर कहाँ मीट मिलता है, tangent to the curve, curve का टेंजेंट, अच्छा पहले टेंजेंट निकाल लो इस पॉइंट पर, और वो एक्स एक्सिस पर कहाँ मीट करता है, तो इस पॉइंट पर टेंजेंट का इक्वेशन क्या हो जाएगा, y minus y one one, slope m और x minus x one zero, ये तो तुम्हारा टेंजेंट हो गया, मतलब y minus one equal to m x हो गया, ये तो तुम्हारा टेंजेंट हो गया, ठीक है। अब चलो m का वैल्यू निकाल लें तो काम हो जाएगा, है ना। और ऐसे भी जो बोल रहा है कि मीट एक्स एक्सिस, जहाँ पे एक्स एक्सिस पे मीट करते हैं तो y जीरो होता है, तो इसका मतलब अगर इसका y जीरो कर दें तो minus one equal to m x हो गया, तो x का वैल्यू कितना आ गया तुम्हारा माइनस वन बाय एम, तो m निकल गया तो काम खत्म। अब देखो यहाँ से m निकालते हैं, y equal to e to the power t two x है, तो dy by D x भी क्या हो जाएगा हमारा e to the power two x into two, और अब पॉइंट दिया हुआ है किस पॉइंट पर, जीरो वन पर, तो x का वैल्यू जीरो लेना है, e का power two into zero into two, तो e का पावर जीरो तो वन इंटू टू तो कितना आ गया टू, तो m का वैल्यू टू आ गया, तो माइनस वन बाई टू आ रहा है, तो x का value minus one by two x axis पर मीट कर रहा है, तो ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा minus one by two zero, ठीक है। ये ये कुछ साइन नहीं है, ये ऐसे ही कुछ जो है मिसप्रिंट कुछ हो गया है, तो ये आंसर है हमारा minus one by two zero, option B जो है हमारा है फोर्टी थ्री का वो सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो क्या कह रहा है forty four, the slope of tangent to the curve x equal to t square plus three t minus eight और वाई इक्वल टू इतना एट पॉइंट इतना। स्लोप ऑफ टेंजेंट निकालना है, simple d y by d x निकालना है अपने को, तो और पॉइंट भी दिया हुआ है ही हमारे पास, तो देखो इस पॉइंट पर, ठीक है, तो टू माइनस वन पॉइंट पर स्लोप निकालना है अपने को, ठीक है। तो देखते हैं, तो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा x जो है तुम्हारे पास t square plus three t minus eight, tangent का स्लोप निकालना है तो dy by D x निकालना है, तो यहाँ से हम लोग ना d x by d t निकाल लेते हैं, तो d x by d t निकालते हैं तो टू टी प्लस थ्री आ गया, ठीक है। और यहाँ से देख लो y दिया हुआ है two t square, two t square और minus two t minus five, यहाँ से dy by D T अगर निकालते हैं तो क्या आता है तुम्हारा फोर टी माइनस टू आ गया, ठीक है। और हम लोग dy by D x निकाल रहे हैं तो dy by D x क्या आ गया तुम्हारा dy by D T और क्या है तुम्हारा dx by D T. तो अब थोड़ा देखो dy by d t d x by d t, d y by d t देखो क्या है तुम्हारा फोर टी माइनस टू, ये माइनस टू है हमारा यहाँ पर, ये माइनस टू, और d x by d t क्या है तुम्हारा two t plus three, two t plus three, ठीक है ये। तो अब अपने को क्या करना है, जब पॉइंट हमको दिया हुआ है तो t का वैल्यू निकालना पड़ेगा अपने को, ठीक है, क्योंकि पॉइंट ये जो दिया हुआ है at the point two minus one, मतलब यहाँ पर ना x की वैल्यू टू है और y की वैल्यू कितनी है माइनस वन है, तो x की वैल्यू टू और y की वैल्यू माइनस वन, तो यहाँ से t square plus three t minus eight equals to क्या दिया हुआ है तुम्हारा x का वैल्यू टू दिया हुआ है, तो यहाँ से क्या आ गया t square plus three t minus ten equals to zero. देखो t का वैल्यू, यहाँ से t का वैल्यू निकालो तो t square plus five t minus two t minus ten equals to zero. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, देखो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा ट्रिक दे देता है, फाइव माइनस टू और t प्लस फाइव यहाँ से जीरो आ गया, तो t माइनस टू, एक तो आ रहा है t माइनस टू और एक आ रहा है हमारा t plus five equal to zero. तो t की दो वैल्यू आ रही है टू और माइनस फाइव। तो पहला इक्वेशन से t का वैल्यू अभी पता नहीं दोनों में से कौन है, दूसरा भी सेटिस्फाई कराते हैं। क्या हमारा two t square minus two t minus five और y की वैल्यू क्या है माइनस वन है, इक्वल्स टू माइनस वन लेते हैं, उठा के इधर कर लेते हैं तो माइनस फोर हो जाएगा, two t square minus two t minus five plus one तो minus four equals to zero, two से डिवाइड कर लो तो t square minus t minus two equals to zero. तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है तुम्हारा t square minus two t plus t minus two equals to zero. अब यहाँ से t कॉमन निकाल लो तो t माइनस टू और प्लस यहाँ से यहाँ पे यहाँ पर ऐसा लिखा हुआ है t माइनस टू, तो यहाँ से वन कॉमन निकाल लो तो t माइनस टू ये हो गया तुम्हारा t minus two equals to zero, तो t minus two into t plus one equals to zero. तो यहाँ से देखो t का दो वैल्यू आ रहा है टू और माइनस वन, तो देखोगे यहाँ पर तो t का दोनों में जो कॉमन वैल्यू आ रहा है t का वैल्यू यहाँ भी टू आ रहा है, t का वैल्यू यहाँ भी टू आ रहा है। तो इसका मतलब हम लोग जब यहाँ पर अगर वो पॉइंट डालते हैं टू माइनस वन तो t का वैल्यू अपने को टू लेना है, t का वैल्यू कितना लेना है टू लेना है, ठीक है, क्योंकि दोनों में वही आया। तो t का वैल्यू टू लेना है तो four into two minus two, two into two plus three, तो फोर टू जा एट माइनस टू सिक्स और नीचे क्या हुआ टू टू जा फोर थ्री सेवन, तो सिक्स बाई सेवन हमारा आंसर है। ऑप्शन बी हमारा फोर्टी फोर का सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फोर्टी फाइव कहता है टू कर्व्स, एक कर्व ये दिया हुआ है और एक कर्व ये दिया हुआ है, इंटरसेप्ट एंगल, तो दोनों का स्लोप बस निकाल लो, काम बन जाएगा। तो देखो यहाँ से क्या है तुम्हारा x cube minus three x square plus two equals to zero. तो यहाँ से इसका डिफ्रेंशिएट करो, d y by d x निकालो, तो three x square minus three, अब x को छोड़ो वाई स्क्वायर का two y d y by d x और प्लस वाई स्क्वायर को छोड़ो x का क्या हो गया वन और टू का तो जीरो हो गया, हटाओ तो इक्वल्स टू जीरो भी बचा, उधर तो कुछ हुआ ही नहीं। तो यहाँ से थ्री उधर जाके क्या हो जाएगा तुम्हारा, ध्यान दो, थ्री उधर जाके कॉमन लेके इधर लेके आएंगे तो जीरो आ जाएगा। तो यहाँ से आ गया x square minus two x y d y by d x और minus y square equals to zero. तो x square minus y square equals to two x y और ये आ गया d y by d x. तो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा d y by d x equals to क्या आ रहा है x square minus y square by two x y, ऐसा चला। और चलो आगे देखो फिर क्या है तुम्हारे पास, three x square y minus y square minus two equals to zero. तो यहाँ से अब इसको भी डिफ्रेंशिएट कर लो, तो थ्री को छोड़ो एक्स स्क्वायर हो गया और वाई का कितना आ रहा है d y by d x plus वाई को छोड़ दो, एक्स स्क्वायर का क्या आ रहा है, टू एक्स आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ से इतना आ गया और माइनस वाई स्क्वायर का two y d y by d x आ गया, वाई क्यूब है ना, वाई क्यूब है, ये वाई क्यूब है, तो थ्री वाई स्क्वायर आ गया, थ्री वाई स्क्वायर आ गया d y by d x, और टू का तो जीरो इक्वल टू जीरो आ गया तुम्हारा। तो यहाँ से भी थ्री थ्री कॉमन लेके उधर जाके डिवाइड में होके जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से हो रहा है x square d y by d x plus two x y minus y square d y by d x equal to zero. तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है तुम्हारा x square minus y square, और यहाँ से आ रहा है तुम्हारा d y by d x equal to minus two x y, ऐसा चला रहा है। अब अब यहाँ से देख लो तुम्हारा ध्यान से एक्स, यहाँ से देख लो ध्यान से तुम्हारा d y by d x equal to minus two x y by x square minus y square, ऐसा। अब देखो दोनों का स्लोप, इसको मान लो थोड़ा देर के लिए कि इसका स्लोप एम वन है, ये स्लोप एम वन है, और ये स्लोप मान लो थोड़ा देर के लिए ये स्लोप क्या है तुम्हारा एम टू है। अब देखो m one into m two क्या आ रहा है हमारा x square minus y square by two x y into minus two x y by x square minus y square. तो ये सब कट के कितना बच गया, वन माइनस वन बचा, और दो का स्लोप अगर मल्टीप्लाई होके माइनस वन हो रहा है इसका मतलब वो दोनों एक दूसरे पर परपेंडिकुलर है, मतलब 90 डिग्री है। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, the interval on which the function f x equal to this is decreasing. किस इंटरवल में ये डिक्रीज कर रहा है, किस इंटरवल में ये डिक्रीज कर रहा है। तो चलो सबसे पहले तो हम लोग पता करते हैं एफ एक्स है तो एफ डैश एक्स निकालते हैं। तो एफ डैश एक्स क्या आ गया, सिक्स एक्स स्क्वायर आ गया, प्लस नाइन टू जा एटीन एक्स आ गया, प्लस ट्वेल्व आ गया। डिक्रीजिंग करना है मतलब एफ डैश एक्स पता करना है कि एफ डैश एक्स जो है ना लेस देन जीरो किस इंटरवल में आ रहा है। तो कर लेते हैं चेक, सिक्स कॉमन निकाल लो और यहाँ से क्या आ गया एक्स स्क्वायर और plus three x plus four, इसको फैक्टराइज कर लो। देखो यहाँ पर सिक्स और अब देखो यहाँ पर ये एफ डैश एक्स चल रहा है, डिक्रीजिंग निकालना है अपने को। तो यहाँ से क्या आ रहा है x square plus four x है ना और थ्री। अब ये समझ लो बात, यहाँ पर एटीन एक्स प्लस ट्वेल्व अगर अच्छा सॉरी सिक्स निकालेंगे टू बचेगा यहाँ ना, टू बचेगा टू। तो यहाँ से आ रहा है two x plus x plus two, तो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा सिक्स एक्स कॉमन ले लो तो एक्स प्लस टू आ रहा है, प्लस जो है वन कॉमन ले लो एक्स प्लस टू आ रहा है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर समझो सिक्स और ये आया x प्लस वन और ये आया x प्लस टू, तो एफ डैश एक्स इतना आ रहा है तुम्हारा। अब यहाँ पर देखो कि कहाँ पर ये जो है लेस देन जीरो होगा। सिंपल बात है, ये एफ डैश एक्स है, कहाँ पर लेस देन जीरो होगा, तो वेवी कर्वी मेथड का यूज करते हैं। तो यहाँ से जीरोज इसका पता कर लो, सब देखो लीनियर है हमारा, तो इसका जीरोज आ रहा है माइनस टू और इसका जीरोज आ रहा है माइनस वन, तो माइनस टू माइनस वन सबसे इधर से राइट साइड से इधर से प्लस माइनस प्लस, तो less than zero, less than zero कहने का मतलब निगेटिव, मतलब ये वाला पार्ट जो हमारा है माइनस टू से ये वाला पार्ट जो हमारा माइनस टू से माइनस वन वाला, ये मेरा यहाँ से लेके यहाँ तक का जो पार्ट है ये डिक्रीजिंग होगा, और ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट में क्या होगा, इंक्रीजिंग होगा। तो इंटरवल जो हमारा सही आंसर है, वे भी कर भी हम लोगों ने इलेवेंथ में पढ़ा था इसको, ठीक है, कि क्या करना है अपने को, लीनियर, लीनियर का जीरो निकाल लेना है, जीरो निकाल के पॉइंट कर दो और सबसे राइट साइड से प्लस माइनस प्लस, अगर इंक्रीजिंग पूछता तो प्लस वाला हिस्सा इंक्रीजिंग होता, डिक्रीजिंग पूछ रहा है तो माइनस वाला, माइनस टू से माइनस वन हमारा जो है वो आंसर है, ठीक है, माइनस टू से माइनस वन, तो ये वाला आंसर है हमारा डिक्रीजिंग में, ऑप्शन बी, माइनस टू से लेके माइनस वन, ठीक है बच्चों। तो अब आगे बढ़ते हैं, देखो 47 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एफ आर टू आर हमारे पास फंक्शन है, be defined by f x equal to two x plus cos x. ये एफ एक्स इक्वल टू क्या है तुम्हारा, two x plus cos x है। तो यहाँ से सबसे पहले तो आ, बोल रहा है minimum at pi, maximum at zero, increasing function, decreasing function. देख लेते हैं सबसे पहले एफ डैश एक्स निकालते हैं तो टू एक्स का टू आ गया, कॉस का माइनस साइन एक्स आ गया, पूरा रियल नंबर में। तो साफ साफ पता चल रहा है ये टू और पूरा रियल नंबर में साइन की वैल्यू माइनस वन से वन होती है। तो अगर हम लोग यहाँ पे माइनस करते हैं two minus one minus minus plus one, तो ये तो थ्री हो गया और टू माइनस वन वन आ गया। तो एफ एक्स हमेशा ही क्या हो रहा है, एफ डैश एक्स, तो एफ डैश एक्स हमेशा ही क्या हो रहा है, थ्री से थ्री से वन आ रहा है। इसका मतलब एफ डैश एक्स जो है हमेशा जीरो से बड़ी आ रही है, इसका मतलब ये इंक्रीजिंग फंक्शन है। ऑप्शन डी जो हमारा है वो सही आंसर है, ठीक है बच्चों, ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। चलो आगे बढ़ते हैं। 48 कहता है y इक्वल्स टू इतना decreases for the value of x given by, बोलता है ये डिक्रीज कब करेगा, y इक्वल्स टू एक्स ये डिक्रीज कब करेगा ये अपने को पूछ रहा है, ठीक है। तो चलो देखते हैं तो ये कब डिक्रीज करेगा। तो सबसे पहले तो dy by D x निकाल लो, क्योंकि इसी का लेस देन जीरो जहां पर होगा वहीं पे ये डिक्रीज करेगा। तो यहाँ से x को छोड़ो, डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं टू एक्स माइनस थ्री और फिर x का वन आ जाएगा। अब प्लस x माइनस थ्री का होल स्क्वायर को छोड़ो, x का वन आ रहा है, तो यहाँ से x माइनस थ्री तो कॉमन निकाल लो और यहाँ पर बचा टू एक्स और प्लस x माइनस थ्री, तो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा एक्स माइनस थ्री और यहाँ से आ रहा है थ्री एक्स माइनस थ्री, तो यहाँ से थ्री कॉमन निकाल लो, तो एक्स माइनस थ्री इंटू इससे थ्री कॉमन निकल गया तो एक्स माइनस वन, फिर इसका जीरोस पता कर लो, इसका जीरोस क्या क्या है वन थ्री, इसको जीरो करेंगे तो वन आ जाएगा, x minus x minus one को जीरो करो तो एक्स का वैल्यू वन आ रहा है, उसी तरह एक्स माइनस थ्री को जीरो करेंगे थ्री, तो इसका जीरो क्या आ रहा है वन और थ्री आ रहा है, और ये क्या है तुम्हारा इन्फिनिटी है, और ये क्या है तुम्हारा माइनस इन्फिनिटी है। यहाँ से प्लस लो माइनस लो प्लस लो, क्या पूछ रहा है डिक्रीजेस, तो डिक्रीजेस हमारा इस वाले में आएगा माइनस वन से लेके थ्री तक में, तो वन से लेके थ्री तक में मतलब ऑप्शन ए जो हमारा है फोर्टी एट का वो सही ऑप्शन है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब क्या बोल रहा है, द फंक्शन दिया हुआ है स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, अच्छा इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग के बारे में पूछ रहा है कि स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग कहाँ होगा, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग कहाँ होगा। तो चलो ठीक है, सबसे पहले तो हम लोग क्या करते हैं एफ डैश एक्स ले लेते हैं। तो क्या आ रहा है तुम्हारा फोर थ्री जा ट्वेल्व साइन स्क्वायर एक्स साइन का cos x minus six two जा ट्वेल्व साइन एक्स कॉस एक्स और प्लस ट्वेल्व साइन का कॉस एक्स, ऐसा आ रहा है। अच्छा सबसे क्या चीज़ दिखा, और हंड्रेड का तो जीरो आ गया, ट्वेल्व साइन एक्स सबसे कॉमन है, ट्वेल्व कॉस एक्स सब में कॉमन है, ट्वेल्व कॉस एक्स सब में कॉमन है, तो यहाँ क्या बचा sine square x minus sine x और प्लस वन बच गया, साइन स्क्वायर एक्स ऐसा, ठीक है, ऐसा बचा साइन स्क्वायर एक्स ये और ये वन आ गया। अब बोल रहा है ये देखो तुम्हारा इंक्रीजिंग का बात कर रहा है, तो ये हमेशा बोल रहा है कि इंक्रीजिंग फंक्शन, अच्छा इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग दोनों हो रहा है ना, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, अच्छा इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग दोनों का बात कर रहा है, तो चलो दोनों का बात कर रहा है तो हम लोग देखते हैं ये ज़ीरो कहाँ पे होता है, ये ज़ीरो कहाँ पर होता है, क्योंकि पूरा का पूरा कहानी कहाँ से कहाँ तक में चल रहा है, थ्री पाई बाई टू, तो जीरो से टू पाई के बीच में ही सारा का सारा कहानी चल रहा है। तो एफ डैश एक्स जो है ना वो जीरो कहाँ से कहाँ होगा, तो f dash x equal to zero देखो अपने को क्या देगा, twelve cos x into sine square x minus sine x plus one equal to zero ये देगा। तो अभी यहाँ से देखो साफ दिख रहा है, एक तो यहाँ से दिख रहा है क्या कि कॉस एक्स, अच्छा एक बात देखो यहाँ पर ध्यान से, ये वाली चीज़ जो है ना, अपने लोग एक चीज़ पढ़े थे क्वाड्रेटिक में, अगर हमारा a x square plus b x plus c एक क्वाड्रेटिक है, और इसका ए मतलब लीडिंग कोफिशिएंट ए अगर ए ग्रेटर देन जीरो हो जाए और डी मतलब डिस्क्रिमिनेंट लेस देन जीरो हो जाए तो ये हमेशा ही जीरो से बड़ा होता है। ये हमेशा ही क्या होता है, जीरो से बड़ा होता है। यहाँ भी देखो वही कहानी चल रही है। इसका लीडिंग कोफिशिएंट क्या है, वन। अगर इसका क्वाड्रेटिक समझो तो इसका लीडिंग कोफिशिएंट क्या है, वन, तो इसका ए तो वन आ गया, वो जीरो से बड़ा आया। और डी की बात करो बी स्क्वायर, बी क्या है तुम्हारा माइनस वन, तो माइनस वन का स्क्वायर माइनस फोर, ए के जगह वन, सी के जगह वन, तो one minus four minus three, तो ये डी लेस देन जीरो आ रहा है। तो ए ग्रेटर देन जीरो और डी लेस देन जीरो, तो ये वाला चीज़ हमेशा पॉजिटिव होगा, ये हमेशा ही क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो पॉजिटिव को उधर से ले जाकर डिवाइड कर दो और ट्वेल्व को भी डिवाइड कर दो, तो cos x equal to zero आ गया। तो कॉस जीरो कहाँ हो गया, इसका मतलब एक्स, कॉस जीरो कहाँ होता है, कॉस जीरो जो है, कॉस का अगर तुम देखोगे तो कॉस यहाँ जीरो होता है, यहाँ पर, यहाँ पर वन होता है, यहाँ पर जीरो होता है, यहाँ माइनस वन होता है और यहाँ जीरो होता है। इसका मतलब एक्स की वैल्यू जो है हम लोग जो है अब कॉस इक्वल टू जीरो है, तो कॉस के बारे में अपने को पता करना है कि तो एक्स की वैल्यू क्या क्या आ गई, एक तो पाई बाई टू आ गई और एक माइनस पाई बाई टू भी ले सकते हो, थ्री पाई बाई टू का यूज़ किया है तो माइनस पाई बाई टू या थ्री पाई बाई टू एक ही बात है, थ्री पाई बाई टू ले सकते हो। बस बेसिकली पता करना है ये कॉस आ रहा है, है ना, कॉस, तो ये वाली चीज़ जहाँ जहाँ ग्रेटर देन जीरो होगी वहाँ इंक्रीजिंग हो जाएगी फंक्शन, और जहाँ जहाँ लेस देन जीरो हो जाएगी वहाँ डिक्रीजिंग हो जाएगी फंक्शन। तो बस इसी के बारे में बात करना है कि कॉस के बारे में, तो ये कॉस बच जा रहा है, ये तो जीरो हो गया हमारा, तो ये कॉस बच जा रहा है हमारा, ठीक है। तो pi by two, three pi by two देखते हैं। तो अब देखो कॉस के बारे में, ये पाई से three pi by two, pi से three pi by two third quadrant में, तो यहाँ पर तो कॉस हमेशा निगेटिव होता है, तो यहाँ पर मतलब ये इंक्रीजिंग नहीं होगा, हमेशा डिक्रीजिंग होगा। ये क्या है तुम्हारा पाई बाई टू से पाई, पाई बाई टू से पाई, मतलब सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस हमेशा निगेटिव होता है, ठीक है, डिक्रीजिंग, तो ये सही है, बी ऑप्शन सही है। अब माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, तो यहाँ से यहाँ तक में तो कॉस का अपना ही घर है, यहाँ तो हमेशा पॉजिटिव होता है तो इंक्रीजिंग हो जाएगा, तो ये भी गलत। जीरो से पाई बाई टू फर्स्ट में, तो यहाँ भी पॉजिटिव होता है, तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, इंक्रीजिंग हो जाएगा। ये ऑप्शन बी जो हमारा है वो सही है, फोर्टी नाइन का ऑप्शन बी सही है, ठीक है बच्चों। चलो तो ये हमारा फोर्टी नाइन था। अब आते हैं, मतलब अपने को बेसिकली ये पता करना था कि एफ डैश एक्स जो है वो कहाँ जीरो से बड़ा होगा, या आ, मतलब जो भी आएगा तो एफ डैश एक्स हमारा क्या आ रहा था कॉस एक्स, उसके बारे में पता कर लिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Fifty, the following function is decreasing on zero से पाई बाई टू, जीरो से पाई बाई टू में कौन डिक्रीजिंग है ये पता करना है, जीरो से पाई बाई टू में, तो सबका डिफ्रेंसिएशन कर लो। ये ये क्या है तुम्हारा वाई, तो इसका d y by d x अगर निकालोगे तो ये साइन का क्या हो गया two cos two x, two cos two x है ना। तो जीरो से पाई बाई टू में, तो जीरो से पाई बाई टू में कहाँ टू एक्स कहने का मतलब हो गया, जैसे ही एक्स की वैल्यू, अभी एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ थी, जीरो से पाई बाई टू, और टू एक्स की वैल्यू जहाँ तुरंत कहाँ से कहाँ आ जाएगी, टू एक्स की वैल्यू आ जाएगी जीरो से लेके पाई। तो फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट और सेकंड में जो ये तुम्हारा कॉस है ये होना चाहिए ना एफ डैश एक्स, यहाँ से एफ डैश एक्स अगर हम निकालें तो फर्स्ट और सेकंड में, फर्स्ट और सेकंड में तुम देख लो, फर्स्ट और सेकंड में जो कॉस की जो वैल्यू होती है टू एक्स इतना आ गई, तो कॉस की वैल्यू जो फर्स्ट और सेकंड में होती है, फर्स्ट में तो पॉजिटिव होती है बट सेकंड में क्या होती है, निगेटिव होती है, तो डिक्रीजिंग नहीं हो पाएगा। फर्स्ट में इंक्रीजिंग, सेकंड में डिक्रीजिंग, पूरा हम ना डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग नहीं बोल पाएंगे। टेन, टेन के बारे में तो बोला जाता है ये हमेशा इंक्रीजिंग फंक्शन है, टेन जो है ना हमेशा इंक्रीजिंग फंक्शन, ये कभी डिक्रीजिंग होता ही नहीं है। तो ए गलत ऑप्शन, बी गलत ऑप्शन। कॉस के बारे में देखो तो ये माइनस साइन एक्स हो जाएगा और माइनस साइन एक्स हो जाएगा तो जीरो से pi by two sine x, zero से पाई बाई टू में क्या होता है पॉजिटिव है ना, जीरो से पाई बाई टू में साइन एक्स पॉजिटिव, तो जीरो से पाई बाई टू में साइन एक्स पॉजिटिव, माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो निगेटिव आ जाएगा, ठीक है, मतलब डिक्रीजिंग हो जाएगा, ठीक है। जीरो से पाई बाई टू में साइन पॉजिटिव, जैसे देखो यहाँ पर एफ डैश एक्स क्या आ गया तुम्हारा माइनस साइन एक्स आ गया, ठीक है। अब जीरो से पाई बाई टू की बात कर लो तो जीरो से पाई बाई टू में क्या आ रहा है फर्स्ट क्वाड्रेंट है, तो साइन एक्स तो जीरो से बड़ा हो गया, लेकिन जैसे ही माइनस से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस साइन एक्स जीरो से छोटा, इसका मतलब एफ डैश एक्स जीरो से छोटा आ गया, मतलब डिक्रीजिंग आ गया। तो ऑप्शन मेरा सी सही आंसर है, ठीक है बच्चों, ऑप्शन सी हमारा जो है वो सही आंसर है। चलो ठीक है, अब चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 51 देखो क्या आ रहा है यहाँ पर, फंक्शन टेन एक्स, ये इसके बारे में पूछ रहा है कि ये फंक्शन कैसा है, ठीक है। तो एफ एक्स क्या है हमारा tan x minus x, tan x minus x, ठीक है। इसका अगर हम लोग एफ डैश एक्स निकाल लें तो ये क्या आ गया टेन एक्स का sec square x minus one. अच्छा सेक स्क्वायर एक्स के बारे में पता है अपने को, सेक एक्स कहाँ से कहाँ बिलोंग करता है, सेक एक्स बिलोंग्स टू होता है पूरी माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी, लेकिन जैसे ही इसका सेक स्क्वायर एक्स करेंगे वो हमारा वन से इन्फिनिटी चला जाएगा, वन से कहाँ चला जाएगा, सारा नेगेटिव वाला पॉजिटिव बन जाएगा। तो अगर हम ना सेक स्क्वायर का बात करें तो ये तो वन से इन्फिनिटी या माइनस वन है, तो वन माइनस वन तो क्या आया जीरो से लेके इन्फिनिटी, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये हमेशा क्या होगा इंक्रीजिंग फंक्शन होगा, ठीक है, हमेशा increasing, f dash x zero से इन्फिनिटी आ रहा है तो ये हमेशा ही क्या हो जाएगा इंक्रीजिंग फंक्शन हो जाएगा। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर है, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब बोल रहा है x is real minimum value, इसका मिनिमम वैल्यू बोल रहा है क्या होगा, ठीक है। तो सबसे आसान तरीका निकालते हैं इसका हम लोग मिनिमम वैल्यू निकालने का। तो देखो इसका ना परफेक्ट स्क्वायर बना लो, इससे मिनिमम निकल जाएगा हमारा जल्दी से। एक्स स्क्वायर माइनस एट को टू ए के जगह एक्स, बी के जगह फोर, प्लस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन आ गया, प्लस वन सेवनटीन, तो यहाँ से हो गया एक्स माइनस फोर का स्क्वायर प्लस वन। तो ये वाली चीज़ तो हमेशा जीरो से बड़ा या बराबर होता है और प्लस वन होता है, तो ये हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू क्या आ गया वन, तो वन इसका मिनिमम वैल्यू हो जाएगा, है ना, वन से बड़ा या बराबर। तो इसका मतलब यहाँ से ये वन से इन्फिनिटी चल रहा है, वन मारा है ग्रेटर देन इक्वल टू है, तो वन से बड़ा या बराबर, तो सबसे मिनिमम वैल्यू जो इसकी होगी वो होगी सी, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है 52 का। चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अभी देखो स्मॉलेस्ट वैल्यू ऑफ पॉलिनोमियल जीरो से नाइन, जीरो से नाइन में इसका स्मॉलेस्ट वैल्यू क्या होगा, सबसे छोटा वैल्यू जीरो से नाइन में क्या होगा। चलो ठीक है, तो देख लेते हैं यहाँ से एफ डैश एक्स क्या आ रहा है हमारा, एफ डैश एक्स हमारा आ रहा है three x square minus thirty six x plus ninety six, है ना। तो यहाँ से थ्री कॉमन निकाल लो, तो थ्री कॉमन निकालनी है तो x square minus twelve x और ट्वेल्व एक्स, और यहाँ से थ्री कॉमन निकालें तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, ऐसा आ रहा है। तो अभी देखो यहाँ से क्या आ गया, इसको अगर हम लोग फैक्टराइज करें तो थ्री और यहाँ से देखो x square minus eight x minus four x, eight four जा थर्टी टू होता है ना, और प्लस थर्टी टू, तो इसको फैक्टराइज कर रहे हैं बेसिकली और कुछ नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ से x कॉमन ले लो तो x माइनस एट आ रहा है, माइनस फोर कॉमन ले लो तो x माइनस एट आ रहा है। तो अभी देखो यहाँ से क्या आ गया तुम्हारा, तो थ्री और यहाँ से x माइनस एट आ रहा है और यहाँ से x माइनस फोर आ रहा है। तो x की जो वैल्यू अब साफ साफ पता चल रहा है, देखो ध्यान से साफ साफ पता चल रहा है कि आ, हमको इसका स्मॉलेस्ट वैल्यू चाहिए। तो एफ डैश एक्स, तो x की वैल्यू जो है तुम्हारी क्या क्या आ गई, अगर एफ डैश एक्स जीरो कर लो, f dash x equal to zero कर लो, तो दिस इंप्लाइज एक्स की वैल्यू फोर और एट आई। तो देखो हमारा जो क्रिटिकल पॉइंट आ गया वो क्या आ गया, यहाँ देखो जीरो से नाइन के बीच में पूछ रहा था, तो जीरो से नाइन के बीच में और ये फोर और एट, तो हमारा जो क्रिटिकल पॉइंट है वो क्या क्या है, क्रिटिकल पॉइंट वो क्या क्या आ गया, क्रिटिकल पॉइंट्स वो आ गया x इक्वल टू जीरो आ गया, फोर आ गया, एट आ गया और नाइन। तो अब इस इस चारों पर चेक करना है अपने को, जो सबसे छोटा होगा वही इसका मिनिमम वैल्यू होगा, सब पर चेक करना है। तो एफ जीरो अगर चेक कर लो सबसे पहले, तो सब जगह जीरो जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, सब जगह जीरो डालोगे तो जीरो आ जाएगा। एफ अगर फोर चेक कर लो तो क्या आ जाएगा, फोर का cube minus eighteen into four का स्क्वायर और प्लस नाइन्टी सिक्स इंटू फोर। तो यहाँ से फोर अगर बाहर निकाल लो तो फोर का स्क्वायर बच जाएगा ना, एक फोर बाहर निकाल लिया, यहाँ से फोर बाहर निकाल लिया तो स्क्वायर एक फोर यहाँ से तीन में से एक निकल गया तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन माइनस और एक चार यहाँ से एक चार अकेला बच गया तो एटीन फोर जा सेवेंटी टू आ रहा है और प्लस एक फोर हो गया तो नाइन्टी सिक्स। तो यहाँ भी देखो नाइन्टी सिक्स और नाइन्टी सिक्स और सिक्सटीन, तो फोर इंटू नाइन्टी सिक्स और प्लस सिक्सटीन तो कितना आ जाएगा, वन हंड्रेड एंड ट्वेल्व आ जाएगा, one hundred and twelve minus seventy two. अब इसको माइनस कर लो तो यहाँ से फोर्टी आ जा रहा है, फोर्टी तो फोर्टी तो चार इंटू फोर्टी तो वन सिक्सटी, ये तो बड़ा वैल्यू है। चलो एफ एट देख लेते हैं, अब एट पर देख लो तो उसी तरह एट कॉमन निकाल लोगे यहाँ से, तो यहाँ से देखो सब में एक्स है तो एक्स से तो एट कॉमन आ गया सबसे, तो एट अगर कॉमन आ गया हमारा, देखो ध्यान से सब पे निकालना है अपना, सॉल्व करके देख लेना। तो एट कॉमन आ गया तो अंदर में क्या बचा है, एक एट का स्क्वायर, एट आ गया, एक्स है ना, तो एक्स, एक एक्स तो बाहर निकाल ले यहाँ से, तो अगर एक्स बाहर निकाल लें तो ये अंदर बच रहा है x square minus eighteen x और plus ninety six, eighteen x plus ninety six, तो ये आ रहा है एट स्क्वायर। अभी यहाँ पर आ रहा है सिक्सटी फोर और यहाँ आ रहा है माइनस एटीन एट जा वन फोर्टी फोर और प्लस नाइन्टी सिक्स, तो यहाँ पर भी कितना आ गया एट और वन नाइन्टी सिक्स, ये सिक्सटीन आ गया, वन सिक्सटी आ गया, नाइन्टी सिक्स और sixty four, one sixty minus one forty four, तो यहाँ से भी कितना आ रहा है तुम्हारा एट इंटू एट इंटू यहाँ से सिक्सटीन आ रहा है, तो वन ट्वेंटी एट आ गया यहाँ से, सिक्सटीन एट या वन ट्वेंटी एट। अब चलो नाइन पर चेक कर लो, तो एफ नाइन पर चेक कर ले रहे हैं, तो नाइन बाहर निकाल लो, अब फिर नाइन का स्क्वायर क्या आ जाएगा, नाइन नाइन जा एटी वन और माइनस फिर क्या है तुम्हारा एटीन नाइन जा one hundred sixty two, one hundred and sixty two और प्लस नाइन्टी सिक्स ऐसा आ रहा है, प्लस नाइन्टी सिक्स ऐसा आ रहा है। तो अभी देखो यहाँ से कितना आ गया नाइन और वन और सिक्स सेवन और ये क्या एट और nine seven, one seventy seven, one sixty two, one seventy seven है और माइनस कर लो तो हमको लग रहा है यहाँ फिफ्टीन आ जाएगा, तो नाइनटीन फिफ्टीन, वन थर्टी फाइव आ रहा है। तो देखो सबसे जो कम आ रहा है ना वो जीरो आ रहा है, वो जीरो आ रहा है, सबसे कम जो आ रहा है वो जीरो आ रहा है। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है, ये जीरो आ जाएगा। ठीक है बच्चों, ये जीरो आ जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फिफ्टी फोर देखो क्या कर रहा है, फंक्शन दिस हैज, क्या कर रहा है, two point of local maxima local minima, इसके बारे में पूछा है। तो चलो ठीक है, आ, निकाल लेते हैं, देख लेते हैं यहाँ पर लोकल मैक्सिमा मिनिमा के बारे में। तो सबसे पहले तो एफ डैश एक्स कर लो, तो एफ डैश एक्स क्या आ रहा है तुम्हारा six x square minus six x minus twelve ऐसा। तो यहाँ से सिक्स कॉमन निकाल लो, तो x square minus x minus two, तो ये आ रहा है तुम्हारा एक्स सिक्स यहाँ से ले लो, तो x square minus two x plus x minus two, इसको आप फैक्टराइज करो तो सिक्स और यहाँ से एक्स आ रहा है, एक्स माइनस टू आ गया और प्लस वन, तो एक्स माइनस टू आ गया। अब देखो यहाँ से सिक्स है और एक्स प्लस वन आ गया और एक्स माइनस टू आ गया, तो यहाँ से साफ दिख रहा है कि f dash x equal to अगर जीरो कर लें तो क्या आ रहा है तुम्हारा सिक्स एक्स प्लस वन और x minus two equal to zero, तो एक्स का दो वैल्यू आ रहा है, एक आ रहा है माइनस वन और एक आ रहा है टू। अच्छा एफ डबल डैश एक्स करते हैं तब तो पता चलेगा कि लोकल यहाँ पर कहाँ पर लोकल मैक्सिमा कहाँ पर लोकल मिनिमा आएगा। एफ डबल डैश एक्स कर लो, तो यहाँ से डबल डैश एक्स इसमें करना है अपने को, एक्स, तो यहाँ से आ रहा है ट्वेल्व एक्स माइनस सिक्स, तो यहाँ से सिक्स निकल गया तो टू एक्स माइनस वन आ रहा है। अब हम ना एफ डबल डैश माइनस वन बिठा दो तो six two into minus one minus one, तो कितना आ रहा है minus two minus one minus three, तो ये माइनस एटीन। तो ये क्या है लोकल, ये लेस देन जीरो हो गया तो मैक्सिमा आ गया, ये लोकल मैक्सिमा आ गया, ये लोकल मैक्सिमा आया, less than zero local maxima. F double dash two कर लो तो क्या आ रहा है six two into two minus one, तो फोर माइनस वन थ्री, ये एटीन आ रहा है, ग्रेटर देन, ये लोकल मिनिमा आया, लोकल मिनिमा आया। तो एक पॉइंट पर लोकल मिनिमा, एक पॉइंट पर local maxima, one maxima one minima. Option C जो है ना 54 का वो सही है। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। अब maximum value of sine x into cos x. अच्छा sine x into cos x, देखो क्या होता है तुम्हारा sine x into cos x, तो ये क्या होता है sine x into cos x, sine two x by two आ गया, sine two x by two तो वन बाई टू, और साइन टू एक्स का वैल्यू माइनस वन से वन होता है, तो इसका जो मिनिमम वैल्यू होता है माइनस वन बाई टू और मैक्सिमम जो होता है वन बाई टू। तो आंसर बी, यहाँ क्या बोल रहा है मैक्सिमम, तो वन बाई टू, ऑप्शन बी हमारा फिफ्टी फाइव का सही आंसर है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो at x equal to five pi by six this is, इसके बारे में पूछ रहा है कि यह मैक्सिमम होगा या मिनिमम होगा, इसके बारे में पूछ रहा है। तो एफ डैश एक्स क्या आ रहा है तुम्हारा, देखो टू, साइन का क्या आ गया तुम्हारा cos three x, cos three x into three plus three minus sine three x into three. This implies f dash x equal to क्या आ रहा है तुम्हारा, देखो थ्री टू जा six cos three x minus three three जा नाइन साइन थ्री एक्स। ठीक है, तो क्योंकि अपने को चेक करने के लिए बोला है कहाँ पर x equal to five pi by six पर, तो हम ना यहाँ से चेक कर लेते हैं f dash x, f dash five pi by six, देखते हैं क्या वैल्यू आ रहा है यहाँ पर सिक्स और cos three into five pi by six और minus nine sine three into five pi by six. तो यहाँ से तो टू आ गया, यहाँ से भी क्या आ गया थ्री टू जा सिक्स, ये टू आ गया। तो ये क्या है तुम्हारा six cos five pi by two minus nine sine five pi by two, ऐसा आ रहा है। ठीक है, तो six cos five pi by two nine sine five pi pi by two, तो फाइव पाई बाई टू पर देखो फाइव पाई बाई टू, देखो यहाँ से वन पाई बाई टू, ये two pi by two, three pi by two, four pi by two, five pi by two, इसका मतलब नाइन्टी डिग्री होता है। तो कॉस नाइन्टी तो क्या आ गया तुम्हारा, जीरो आ गया, तो six into zero minus sine ninety one आ गया, तो ये माइनस नाइन आया। तो साफ बात है, अगर ये मैक्सिमम या मिनिमम होता तो एफ डैश एक्स जो है ना इस पॉइंट पर जीरो होना चाहिए था, बट एफ डैश एक्स क्या हो रहा है, माइनस नाइन आ रहा है। बात समझ में आ रहा है बात, एफ डैश एक्स क्या आ रहा है, माइनस नाइन आ रहा है। इसका मतलब साफ साफ है कि इस पॉइंट पर फंक्शन जो है ना वो डिक्रीजिंग है। यहाँ पर एफ डैश एक्स जो है ना वो लेस देन जीरो है, है ना, किस जगह पर, x equal to five pi by six पर। तो यहाँ पर फंक्शन जो है ना वो डिक्रीजिंग है, ठीक है। तो यहाँ पर मैक्सिमम मिनिमम का तो सवाल ही नहीं पैदा होता है, तो हम लोग यहाँ पर क्या बोलेंगे, neither maximum nor minimum, option D हमारा सही आंसर है, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 57 क्या बोल रहा है, maximum slope of the curve this. Maximum slope, यहाँ पे थोड़ा सा देखो ट्रिक दिया हुआ है, मैक्सिमम स्लोप मतलब इस कर्व पर जो टेंजेंट बनेगा उसका मैक्सिमम स्लोप जो है वो क्या होगा। तो सबसे पहले तो भैया टेंजेंट जो वो जो स्लोप है, स्लोप का इक्वेशन तो निकाल लो। तो स्लोप का इक्वेशन होता है dy by D x, तो ये स्लोप आ जाएगा। तो स्लोप आ गया minus three x square plus six x plus nine, ठीक है, ये स्लोप आ गया। अब इसको हम ना एफ एक्स मान लेते हैं और इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब मैक्सिमम स्लोप अपने को निकालना है, तो minus three x square plus six x plus nine, ठीक है। तो मैक्सिमम स्लोप निकालना है अपने को यहाँ पर। तो एफ डैश एक्स क्या आ जाएगा हमको, माइनस सिक्स एक्स और प्लस सिक्स। तो यहाँ से माइनस सिक्स कॉमन निकाल लो तो x minus one, minus six common निकाल लो तो यहाँ से क्या बचा, एक्स माइनस वन बच गया। तो मैक्सिमम स्लोप कितना होगा वो पता करना है। तो f dash x equal to अगर हम लोग जीरो कर लें तो दिस इंप्लाइज माइनस सिक्स और x minus one equal to zero हो जाएगा और एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। अब देखो एफ डबल डैश एक्स क्या आ रहा है, f double dash x minus six, इसका इसका डिफ्रेंसिएशन करना है तो माइनस सिक्स एक्स का माइनस सिक्स आ गया और एफ डबल डैश इस पॉइंट वन पर क्या आएगा, ये भी माइनस सिक्स आ गया तो ये लेस देन जीरो आ गया, तो ये मैक्सिमम आ जाएगा वन पर। तो एक्स इक्वल टू वन क्या है, point of maxima, point of maxima ये ये अगर ये पॉइंट ऑफ मैक्सिमा है इसका मतलब मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा, एफ वन जो हमारा मैक्सिमम वैल्यू होगा और एफ वन यहाँ डाल देना है। तो क्या आया, माइनस थ्री इंटू वन का square plus six into one plus nine.
तो कितना आ रहा है तुम्हारा, minus three plus six, minus three plus six plus nine, तो minus three plus fifteen, twelve हमारा आंसर आ रहा है। तो ऑप्शन, ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है फिफ्टी सेवन का। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फिफ्टी एट बोल रहा है f x equals to x to the power x has a stationary point at. Stationary point का मतलब होता है, स्टेशनरी पॉइंट का मतलब होता है ये वन बाई ई है। स्टेशनरी पॉइंट का मतलब होता है कि कहाँ पर एफ डैश एक्स जीरो हो जाए, स्टेशनरी पॉइंट उसी को बोलते हैं, f dash x zero stationary point. तो सबसे पहले तो एफ डैश एक्स निकालते हैं। तो एफ डैश एक्स निकालना है कितना, एक्स टू दी पावर, जैसे चलो एफ एक्स हमारा जो दिया हुआ है वो x to the power x है, तो लॉग एक्स ले लो दोनों साइड, तो log f x equals to log x to the power x, log f x का differentiation one by f x into f dash x, ये हो गया। और इसको, इसी को हम लोग क्या लिख सकते थे, एक्स लॉग एक्स लिख सकते थे। इसका डिफ्रेंसिएशन करो, एक्स को छोड़ो लॉग एक्स का वन बाय एक्स हो रहा है, और लॉग एक्स को छोड़ो एक्स का वन आ रहा है, तो यहाँ से ये कैंसिल हो गया, तो एफ डैश एक्स हो जाएगा, और ये एफ एक्स है, और ये वन प्लस लॉग एक्स है। ठीक है, तो एफ डैश एक्स इतना आ गया, इसका मतलब क्या रहा है तुम्हारा, f dash x equals to f x तो x to the power x है और वन प्लस लॉग एक्स है। तो सिंस एफ डैश एक्स बराबर जीरो, तो जब एफ डैश एक्स बराबर जीरो है तो x to the power x और वन प्लस लॉग एक्स ये क्या है तुम्हारा जीरो है। तो ये हमारा पॉजिटिव नंबर है, इसको उधर लेके चले जाओ तो ये हो जाएगा वन प्लस, तो ये तो जीरो आ गया, तो one plus log x equals to zero है ना। ये पॉजिटिव नंबर ये तो कभी जीरो नहीं हो सकता है, तो ये वाला टर्म जीरो हो जाएगा, या पॉजिटिव नंबर तर ला के डिवाइड कर दो, ऐसा हो गया। तो एक्स का लॉग एक्स का वैल्यू कितना आ रहा है, वन आ रहा है, माइनस वन आ रहा है, तो एक्स का वैल्यू क्या आ गया, e to the power minus one, तो वन बाई ई आ गया, वन बाई ई। तो स्टेशनरी पॉइंट ऑप्शन बी जो हमारा है वो सही आंसर है। ठीक है बच्चों, फिफ्टी एट का बी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। मैक्सिमम वैल्यू, किसका मैक्सिमम वैल्यू चाहिए, one by x to the power x. तो अगर मान लो ये एफ एक्स है हमारे पास, तो एफ एक्स क्या है तुम्हारा, one by x to the power x, इसको x to the power minus x लिख सकते हैं। ठीक है, तो चलो इसका डिफ्रेंसिएशन कर देते हैं और मैक्सिमम वैल्यू निकालने का कोशिश करते हैं क्या होता है इसका। तो यहाँ पर भी लॉग ले लो, log f x equals to हो गया तुम्हारा log x to the power minus x. अब इसी को लिख सकते हैं minus x log x, minus x log x, ठीक है, ये है तुम्हारा माइनस एक्स लॉग एक्स। तो इसका डिफ्रेंसिएशन करो, वन बाय एफ एक्स हो गया और एफ डैश एक्स हो गया, और माइनस रहने दो, एक्स को छोड़ो लॉग एक्स का one by x plus log x को छोड़ो, एक्स का वन आ रहा है। यहाँ से एक्स और एक्स क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो एफ डैश एक्स जो हमारा हो रहा है एफ एक्स, ये माइनस तो है हमारे पास, minus f x into one plus log x. तो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा f dash x equal to minus f x क्या है, x to the power minus x one plus log x. और अब देखो यहाँ पर f dash x equal to अगर हम लोग जीरो कर रहे हैं तो minus x to the power minus x one plus log x equal to zero आ गया। ये तो देखो निगेटिव नंबर है पूरा का पूरा, ये जीरो कभी हो ही नहीं सकता है, इसका मतलब ये वाला चीज़ जीरो रहा होगा। तो यहाँ से भी log x one plus log x जो है वो जीरो हो गया और लॉग एक्स का जो वैल्यू है वो माइनस वन है और एक्स इक्वल टू हो गया ई का पावर माइनस वन, तो एक्स क्या आ गया तुम्हारा वन बाई ई। अच्छा ये वन बाई ई पर जो हमारा है वो मैक्सिमम होगा या मिनिमम होगा, बहुत सिंपल बात है, क्योंकि वन बाई ई आया मेरा। तो अब यहाँ पर मैक्सिमम बोल रहा है और कोई दूसरा ऑप्शन भी नन ऑफ दिस भी नहीं दिया हुआ है, कुछ भी नहीं दिया हुआ है। तो ऑप्शन यहाँ से चेक करना बहुत आसान है कि वन बाई ई पर मैक्सिमम ही आएगा अब हमारा, ठीक है। वन बाई ई पर क्या आएगा, मैक्सिमम ही आएगा। या फिर आप डबल डैश करते तो डबल डैश करते तो थोड़ा सा और लेंदी होता, फिर वन बाई एक्स पर चेक करते तो वहाँ पर क्या आता तुम्हारा निगेटिव आता, तो फिर तुम्हारा वो मैक्सिमम कहला जाता। बट उतना करने की ज़रूरत नहीं है ना, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन ही सारा ऐसा दिया हुआ है, सारा ऑप्शन दिया हुआ है। तो वन बाई एक्स एक्स का वैल्यू वन बाई ई पर ही मैक्सिमम आएगा, क्योंकि और कोई दूसरा है ही नहीं मेरा। अगर नन ऑफ दिस दे देता तो फिर हमको दिक्कत हो जाता, हमको चेक करना पड़ता कि पता नहीं वन बाई एक्स जो है वो क्या है, मिनिमम हो सकता है, हो सकता है मिनिमम वाला पॉइंट हो, बट यहाँ पर वैसा कुछ नहीं दिया हुआ है। तो अब एक्स का वैल्यू डायरेक्ट ना है, वन बाई ई रख दो यहाँ पर, तो one by one by e का पावर एक्स का जगह वन बाई ई, तो ऊपर आ गया ई का पावर वन बाई ई। तो हमारा जो ना ई का power one by option C जो है ना फिफ्टी नाइन का, वो हमारा सही आंसर है। ठीक है बच्चों, चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो नेक्स्ट क्या है हमारा sixty, the curve y equal to this and this touch each other at point. कहता है दोनों एक दूसरे को टच करता है, दोनों एक दूसरे को टच करता है किस पॉइंट पर, किस पॉइंट पर टच करता है, बात समझ में आ रही है। तो टच करने का मतलब क्या हो गया कि देखो अगर मान लो एक कर्व ये रहा और एक कर्व ये रहा, दोनों एक पॉइंट पर टच करता है, तो इसका मतलब इस पॉइंट पर जो टेंजेंट होगा उस टेंजेंट का जो सिंगल टेंजेंट हो गया इस पॉइंट पर, मतलब टेंजेंट का स्लोप बराबर होगा, मतलब दोनों का dy by D x बराबर होगा। तो अगर इस वाले का dy by D x निकाल रहे हैं तो इस वाले का dy by D x हो रहा है एट एक्स प्लस टू, और इस वाले का dy by D x अगर निकाल रहे हैं तो इसका dy by D x हो रहा है three x square minus one. अब ये दोनों आपस में बराबर है, तो एट एक्स प्लस टू Equal to three x square minus one, ठीक है। तो अभी यहाँ से क्या आ रहा है, three x square minus eight x और minus three equal to zero, सबको उठा के इधर ले आया। तो यहाँ से क्या आ रहा है, three x square minus nine x plus x minus three equal to zero. तो यहाँ से एक्स का वैल्यू थ्री कॉमन निकाल लो, थ्री एक्स, तो एक्स माइनस थ्री आ रहा है और प्लस वन कॉमन निकाल लो, x minus three equal to zero आ रहा है। तो ये हो गया तुम्हारा x minus three into x plus three x plus one, और यहाँ आ रहा है तुम्हारा three x plus one equal to zero. तो एक्स की दो वैल्यू आ रही है, एक तो थ्री आ रही है, एक माइनस वन बाई थ्री आ रही है। तो अब जो है ना y की वैल्यू निकालनी है, है ना। तो थ्री रखकर y की वैल्यू यहाँ से निकालो और थ्री रखकर y की वैल्यू यहाँ से निकालो, दोनों अगर सेम आ गया तो वो पॉइंट हमारा आंसर आ जाएगा। तो तो थ्री रखकर यहाँ से y की वैल्यू अगर निकाल रहे हैं, इस जगह से थ्री रखकर y की वैल्यू निकाल रहे हैं, देखो ध्यान से, तो यहाँ से y की वैल्यू देखो क्या आ रही है, थ्री रखकर निकाल रहे हैं, तो यहाँ से y की वैल्यू कितना आ रहा है, फोर इंटू थ्री का square nine plus two into three six minus eight, तो कितना आया, नाइन फोर जा thirty six plus six minus eight, तो फोर्टी टू माइनस एट कितना आ रहा है, थर्टी फोर आ रहा है, सही है, यहाँ से आ गया। अब y का वैल्यू x का वैल्यू थ्री यहाँ रखो, यहाँ रख के निकालो, तो थ्री का power three minus three plus thirteen, तो ये आ रहा है twenty seven minus three plus thirteen, तो ये क्या आ रहा है, ट्वेंटी सेवन में थ्री घटा दो, ट्वेंटी सेवन में थ्री घटा दो तो ये आ रहा है ट्वेंटी फोर प्लस थर्टीन, तो ये आ रहा है थर्टी सेवन, तो ये आ रहा है थर्टी सेवन और ये आ रहा है थर्टी फोर। तो साफ बात है दो अलग अलग पॉइंट आ रहा है, मतलब एक पॉइंट तो आ गया तुम्हारा इस कर्व पर जो पॉइंट आया तुम्हारा, पहले वाले कर्व पर जो पॉइंट आ रहा है, देखो ध्यान से, पहले वाले पॉइंट पर जो कर्व आ रहा है वो आ रहा है थ्री थर्टी फोर, और दूसरे वाले पर जो कर्व आ रहा है वो आ रहा है थ्री थर्टी सेवन, है ना। इसका मतलब जो है कि दोनों का एक्स कोऑर्डिनेट तो बराबर है, एक्स कोऑर्डिनेट तो दोनों का बराबर है, बट वाई कोऑर्डिनेट दोनों का अलग अलग है। मतलब क्या हो रहा है कि ये जो है तुम्हारा टच नहीं करेगा, है ना, क्योंकि दो अलग अलग पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट अलग है, है ना। इसका टेंजेंट अगर वो लेते हैं तो अलग अलग आ रहा है, तो यहाँ पर टेंजेंट जो मेरा टच नहीं करेगा इस पॉइंट पर। अब देखो दूसरा बच गया माइनस वन बाई थ्री, तो माइनस वन बाई थ्री डालो, तो माइनस वन बाई थ्री डालने पर क्या हो रहा है, पहले वाले में देखो माइनस वन बाई थ्री डालते हैं तो four into minus one by three का square plus two into minus one by three minus eight, तो ये क्या आ रहा है, फोर बाई थ्री थ्री जा nine minus two by three minus eight, LCM ले लो तो नाइन आ गया, फोर थ्री टू जा सिक्स माइनस सेवेंटी टू, ये तो कुछ निगेटिव सा नंबर आ गया। ऊपर में माइनस फोर और minus two minus seventy four by nine ऐसा आ रहा है। अच्छा, और दूसरे वाले में रख रहे रख रख रहे हैं दूसरे वाले में, तो दूसरा वाला y क्या आ रहा है तुम्हारा, माइनस वन बाई थ्री का whole cube minus into minus one by three minus into minus one by three और प्लस थर्टीन। देखो ये minus one by twenty seven minus minus plus one by three plus thirteen, तो ये बहुत ही देखो ये निगेटिव वाला बहुत ही छोटा नंबर है, पॉजिटिव वाला बहुत ही बड़ा नंबर है। ये जो भी होगा पॉजिटिव होगा, मतलब एक पॉजिटिव आ गया एक निगेटिव आ गया, तो ये पॉइंट भी जो मेरा है ना वो वहाँ पर भी तुम्हारा टच नहीं करेगा। तो ये सिंपली यहाँ से साफ पता चला कि हमारा जो कोई ऐसा पॉइंट ही नहीं मिलेगा जहाँ पर क्या है दोनों टेंजेंट टच करेगा। ठीक है बच्चों, तो इसका जो आंसर हो जाएगा नो पॉइंट है ना, point each other at point नहीं है, यहाँ पर कोई पॉइंट ही नहीं है, है ना। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन थोड़ा सा मिस्टेक है कहीं, ये पॉइंट ही नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पे नो पॉइंट, कहीं पे नो पॉइंट ऑफ, कहीं पे भी टच नहीं करेगा, नो पॉइंट, कोई भी पॉइंट इसका नहीं होगा जहाँ पर ये टच करेगा। दोनों निकाल कर देख लिए, पॉइंट टच नहीं करेगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, है ना। अगर इसका आंसर कुछ और दिया हुआ है तो गलत आंसर है, ये टच नहीं करेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब फिल इन द ब्लैंक्स है, the equation of the normal to the curve at zero zero. अच्छा जीरो जीरो पर नॉर्मल का इक्वेशन क्या होता है, y minus y one, slope m ले लो और x माइनस एक्स वन, तो y इक्वल टू कितना आ रहा है हमारा, एम एक्स आ रहा है। ठीक है, अच्छा अब कर्व क्या है तुम्हारा, y equal to tan x, तो ये d y by d x क्या आ जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स, है ना। तो नॉर्मल का स्लोप क्या आ जाएगा, slope of normal, slope of normal, normal का स्लोप क्या होता है minus one by d y by d x, और कहाँ बोला जीरो जीरो पर। ठीक है, तो minus one by sec square zero, तो minus one, cos zero one होता है तो सेक जीरो भी वन, तो ये माइनस वन हो जाएगा। तो ये कट के ये क्या हो गया तुम्हारा माइनस वन, तो यहाँ पर m के जगह माइनस वन डाल दो, माइनस वन एक्स, है ना। तो y equals to minus x, तो ये x plus y equals to zero, तो ये सिक्सटी वन का आंसर जो हो गया हमारा वो x plus y equals to zero, ये होगा तुम्हारा इक्वेशन ऑफ नॉर्मल। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं sixty two. Value of a for which f x equals to this increases, कहता है ए का वैल्यू जिसके लिए इंक्रीज हो जाए, तो एफ डैश एक्स कर लो, और इंक्रीज कर रहा है तो एफ डैश एक्स को जीरो से बड़ा कर लेंगे तो इंक्रीज हो जाएगा। साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या हो गया, कॉस एक्स माइनस ए, ठीक है। तो अब एफ डैश एक्स क्या है तुम्हारा, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, तो कॉस एक्स माइनस ए जो है ना जीरो से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, ठीक है। तो कॉस एक्स जो है ना ग्रेटर देन ए होना चाहिए और a less than cos x होना चाहिए, और ए लेस देन कहाँ से कहाँ, माइनस वन से वन होना चाहिए। अब बोल रहा है ए माइनस वन से वन से छोटा होना चाहिए, तो जब भी हम ना इंटरवल लेते हैं तो अगर छोटा बोल रहा है तो छोटा वाले से छोटा, और बड़ा बोलता तो बड़ा वाले से बड़ा, मतलब ए का वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन चलेगा। तो ए का वैल्यू कहाँ से कहाँ, माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन, ठीक है बच्चों। तो ये है हमारा 62। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 63 देखो, function decreases in the interval, interval में किस इंटरवल में ये डिक्रीज करेगा, तो एफ डैश एक्स देख लेते हैं इसका। तो ये है तुम्हारा नीचे का, तो स्क्वायर कर लो, तो एक्स का पावर एट आ गया है ना, स्क्वायर, और एक्स का पावर फोर को छोड़ो, डिफ्रेंसिएशन करेंगे फोर एक्स हो गया, और minus two x square minus one, और नीचे वाले का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो फोर एक्स क्यूब हो गया। अब फंक्शन जो है हमारा डिक्रीज कर रहा है, बोल रहा है इंटरवल में डिक्रीज कर रहा है, तो डिक्रीजिंग अपने को निकालना है इंटरवल में, तो अपने को निकालना है कि किस इंटरवल में ये जो है डिक्रीज करेगा। मतलब क्या हो गया कि एफ डैश एक्स जो है वो लेस देन जीरो होना चाहिए, एफ डैश एक्स जो है ना लेस देन जीरो होना चाहिए। तो यहाँ से देखो क्या रहा है, फोर एक्स का पावर फाइव माइनस मल्टीप्लाई कर लो, माइनस फोर टू जा एट, एक्स का power five minus minus plus four x cube, और ये तो उधर जाके जो है ना लेस देन जीरो, क्योंकि ये पॉजिटिव नंबर है ना, पॉजिटिव, क्योंकि एक्स ग्रेटर देन जीरो है तो पॉजिटिव का पावर एट पॉजिटिव, तो ये लेस देन जीरो हो गया। तो एक्चुअली में यहाँ से आ गया माइनस फोर एक्स का power five plus four x cube less than zero, तो यहाँ से माइनस फोर एक्स का पावर क्यूब बाहर निकाल लो, तो x square minus one less than zero आ रहा है, ठीक है। अच्छा अब देखो यहाँ से ध्यान से, तो क्योंकि x क्या है तुम्हारा पॉजिटिव है, पॉजिटिव का क्यूब करेंगे पॉजिटिव और माइनस, तो ये पूरा का पूरा अपने आप में निगेटिव नंबर है, इससे पूरे को डिवाइड कर दे रहे हैं, तो डिवाइड करेंगे तो x square minus one less than से ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा। अब ये आ गया तुम्हारा x plus one into x minus one greater than zero. अब इसको वेवी कर्वी पर बिठा दो, तो वेवी कर्वी पर बिठा दो इसको, तो देखो क्या आ रहा है हमारा वन और माइनस वन और वन, ये प्लस माइनस प्लस, तो हमारा जो आंसर है वो वन से बड़ा, क्योंकि बोल रहा है एक्स का वैल्यू जीरो से बड़ा होना चाहिए, तो जीरो से छोटा तो लेंगे नहीं हम, तो जीरो से बड़ा लेंगे तो ये वाला हिस्सा मेरा आंसर है। तो एक्स का वैल्यू कहाँ से कहाँ आ रहा है, वन से लेके इन्फिनिटी, तो डिक्रीज कहाँ से कहाँ कर जाएगा हमारा वन से इन्फिनिटी में, ठीक है बच्चों। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा वन से इन्फिनिटी। इधर वाला नहीं लेंगे, क्यों, क्योंकि इधर एक्स का वैल्यू पहले ही बोल दिया है कि जीरो से बड़ा होना चाहिए, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
देखो least value 64, f x equal to this, तो इसका लीस्ट वैल्यू निकालने के लिए बोल रहा है कि इसका लीस्ट वैल्यू क्या होगा। तो लीस्ट वैल्यू निकालने का सबसे आसान तरीका क्या होता है कि अगर लीस्ट वैल्यू निकालना है तो एक तो होता है क्या कि डबल डैश वाला करो, और एक अगर इलेवेंथ में हम लोग पढ़े थे तो एक आसान तरीका था ए एम जी एम वाला। इसमें बोल रहा है ए बी जीरो से बड़ा, बी बी जीरो से बड़ा, एक्स भी जीरो से बड़ा, तो ए एम, तो किसी भी दो नंबर का ए एम जो है, ये इसको एक नंबर मानो, इसको दो नंबर मानो, तो A x plus B by x by two, इसका ए एम, ये ए एम हो गया, ये हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू क्या होता है, जी एम होता है। जी एम क्या होता है, स्क्वायर रूट इस दोनों को मल्टीप्लाई, ए एक्स और बी बाय एक्स, तो यहाँ से एक्स एक्स कट गया, ठीक है। ऑब्जेक्टिव बना रहे हैं तो हम लोग किसी भी तरह बना सकते हैं, तो A x plus B by x और दो को इधर से कर लो मल्टीप्लाई, तो टू रूट ए बी आ गया, तो ये ज़्यादा आसान है। तो ये हमारा फंक्शन हो गया। तो ये एफ एक्स जो हमारा है, ये जो एफ एक्स हमारा है, ये हमेशा ही टू रूट ए बी से बड़ा है, मतलब सबसे जो लीस्ट वैल्यू होगा टू रूट ए बी होगा, तो ये टू रूट ए बी होगा, ठीक है। ऐसे ये आसान तरीका था। इसको चाहते तो हम लोग जो है डिफ्रेंशिएट करके भी बना सकते हैं, बट वो थोड़ा लेंदी हो जाएगा, ये थोड़ा जल्दी से हो गया। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या यूज़ किया, A M is A M is greater than equal to G M, और एक्चुअली इलेवेंथ में तो हम लोग ये पढ़े ही हैं, तो फिर इसी का इस्तेमाल कर लिया, ठीक है बच्चों। तो इस तरह से हमारा जो है आज Application of Derivatives का जितने भी ऑब्जेक्टिव्स थे सब हम लोगों ने सॉल्व कर लिया, और उम्मीद करते हैं बच्चों आप लोगों को अच्छे से समझ में भी आ गया होगा। आप लोग इसको प्रैक्टिस कीजिए, एग्जाम में आपको बहुत हेल्प होने वाला है, ठीक है बच्चों। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।